आप अपने स्क्रीन पे जो तस्वीर देख रहे हैं, ये तस्वीर है नानेघाट इंस्क्रिप्शन की। ये इंस्क्रिप्शन ब्राह्मी में लिखा हुआ है। महाराष्ट्र के पुणे में जुन्नार नाम की एक जगह थी एंशियंट, वहाँ पे एक पास था, वही नानेघाट पास कहें कि पुणे के एरिया से या जुन्नार के एरिया से कोस्टल महाराष्ट्र को कनेक्ट करता था। कोस्टल महाराष्ट्र मतलब कोंकण एरिया। अगर आप मैप में देखना चाहें, ये देखिए महाराष्ट्र का मैप है, ये पुणे डिस्ट्रिक्ट है, यहीं पे जुन्नार नाम की एंशियंट जगह है। और यहाँ से आप जो ये एरिया देख रहे हैं ये कोंकण कोस्ट है। इसको कनेक्ट करने के लिए पहाड़ियों में एक यहाँ पे नानेघाट करके पास है। इस नानेघाट पास में ही केव की एक खुदाई की ऑर्डरिंग की गई थी। वो खुदाई की ऑर्डरिंग की थी जिसने, उनका नाम नागानिका था। नागानिका एक रानी थी। नागानिका रानी थी, सतकर्णी वन की पत्नी थी। सतकर्णी वन सातवाहन डायनेस्टी से बिलोंग करते थे। तो सिंपली समझे तो नानेघाट का जो इंस्क्रिप्शन है जो मैंने थोड़ी देर पहले आपको दिखाया था, ये रहा। ये नानेघाट है, आप अभी भी जा सकते हैं, वेस्टर्न घाट में है, कनेक्टिंग डॉट है ये आपके कोस्टल एरिया से कनेक्ट करने के लिए जुन्नार और पुणे को। यहाँ पे इंस्क्रिप्शन है, ब्राह्मी स्क्रिप्ट है, इसको लिखवाया था रानी जी ने, लेकिन रानी जी के जो पति थे वो इंपॉर्टेंट है, सातवाहन डायनेस्टी के सतकर्णी वन। इसी के साथ हमारे तमिलनाडु के नए वाले बुक की बुक का जो चैप्टर नंबर फाइव है उसकी शुरुआत की जाती है। इसमें आपको साउथ इंडियन किंगडम में सातवाहन डायनेस्टी और चोल चोल कहें या बाकी के भी कहें, लेकिन संगम एज के जो राजा थे साउथ में उन पर डिस्कशन किया जाएगा। आज वाले इस वाले लेक्चर में हम लोग सातवाहन डायनेस्टी को देख लेंगे, अगले आने वाले लेक्चर में हम संगम पीरियड के और भी बाकी लोगों को देख लेंगे। साथ ही साथ ये भी बता दूं कि जो नाने घाट है तो यहाँ पे नाने का मतलब कॉइन होता है, तो कॉइन होता है, नाने का मतलब घाट मतलब वैली या जो भी आपकी पैसेज हो गई माउंटेन्स में। तो आप खुद सोचिए मतलब क्या है, कॉइन छपता होगा, कॉइन बनता होगा? नहीं, वहाँ पे टोल का कलेक्शन किया जाता था, वो ट्रेड रूट था। तो समझ लीजिए कि जुन्नार के पास से होके आप नानेघाट के पास से होके अगर आप कोंकण एरिया में जाएं, ट्रेड वगैरह करें, तो जो टोल की कलेक्शन की जाती थी उसी के नाम पे इसका नानेघाट पड़ा था। अब नानेघाट की इंस्क्रिप्शन आपने समझ ली, तो चलिए अब हम चैप्टर की शुरुआत करते हैं। सातवाहन डायनेस्टी और संगम डायनेस्टी से भी आगे देखेंगे वहाँ पे हमें क्या पढ़ना है। तो चलिए लेसन नंबर फाइव की शुरुआत करते हैं। इसके पहले पांच चैप्टर के पहले हमने चार चैप्टर कर लिए थे, तो वो तो पहले हो गया था प्रीलिम्स के। अब इसी कहानी को आगे बढ़ाते हैं। लेसन नंबर फाइव नवी नई वाली बुक के हिसाब से evolution of society in South India. North India का भी पूरा इवोल्यूशन हमें एंशिएंट का पढ़ना है, ठीक है। स्टोन एज से लेके एंशिएंट एज सब कुछ मॉडर्न इंडिया जो है सब कुछ नॉर्थ और साउथ में हमें दोनों पढ़ना है एक्चुअली। लेकिन नॉर्दर्न जो लोग हैं नॉर्थ इंडिया के, उनका कहीं ना कहीं फोकस थोड़ा नॉर्थ इंडिया पे ही रह जाता है। हालांकि फ्रीडम की जो मूवमेंट है उसमें तो नॉर्थ साउथ मिला के मिक्स करके मिलती हैं चीज़ें, तो ऐसी कोई परेशानी नहीं होती। लेकिन एंशिएंट में, मिडिवल में और उसके पहले की जो चीज़ें हैं प्री हिस्टोरिक वगैरह, वहाँ पे साउथ और नॉर्थ में फ़र्क आता है। तमिलनाडु की बुक में आपको साउथ इंडिया की नॉलेज बहुत अच्छी मिलती है, वहाँ के कल्चर वगैरह की। Chapter number five, evolution of society in South India. अब जब मैं आपको साउथ इंडिया की कल्चर पढ़ाऊंगा, हिस्ट्री पढ़ाऊंगा, तो मैं आपको दो फेज में पढ़ाऊंगा। एक फेज में पढ़ाऊंगा आपको संगम एज में, जो कि जब मिलेनियम चेंज हो रहा था तो संगम एज की बात चलेगी, वो चलेगी आपके 250 समथिंग बीसी से लेके 250 नहीं 550 एडी तक की कहानी चलेगी, लंबी सी कहानी चलेगी। उसमें जो आपका मिलेनियम चेंज हो रहा था उस दौरान जो कहानी चलेगी वो संगम एज की चलेगी। बाद में संगम एज के ही नाम के राजा बाद में कई सारे आ जाएंगे, पांड्या, पल्लवा आ जाएंगे फिर एक तो, और आपके चोल आ जाएंगे, तो उनकी कहानी फिर से दूसरे फेज में चलेगी। इस बीच में मैं आपको हर्षवर्धन वगैरह पढ़ाऊंगा, फिर साउथ इंडिया जाऊंगा। लेकिन इस चैप्टर में हम सातवाहन और संगम ये जो कल्चर था उसकी बात करेंगे। देखिए संगम कोई किंगडम नहीं था, किंगडम तो पांड्याज का था, लेकिन संगम जो सोसाइटी बोलते हैं, संगम जो कल्चर बोलते हैं, वहाँ पे एक्चुअली पोएट्स का मिलन हुआ था, संगम हुआ था एक, उसी के नाम से पड़ा है। तो इस कल्चर को समझेंगे, उसके पहले सातवाहन डायनेस्टी को भी देख लेंगे। यहाँ पे सोशल पॉलिटिकल फॉर्मेशंस देखेंगे, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। इंट्रोडक्शन। लगभग फर्स्ट सेंचुरी बीसी की बात है। साउथ में जो आपका डेक्कन रीजन है, देखिए साउथ में आपका एक डेक्कन रीजन हुआ और एक रीजन उसके नीचे का हुआ। जो डेक्कन रीजन है उसमें देखिए आपका महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, आंध्र प्रदेश का तेलंगाना वाला एरिया, कर्नाटक, ये सारे एरिया के थोड़े थोड़े पार्ट हो गए। और उसके नीचे जो एरिया है वो तमिजगम के नाम से जाना जाएगा, मतलब तमिल किंगडम। तमिल किंगडम में आपके चेरा, चोला, पांड्यास थे, और जो डेक्कन वाला एरिया था वहाँ पे सातवाहन थे। वो अलग बात है कि चेरा, चोला, पांड्या की कहानी जो है सातवाहन के भी थोड़े पहले शुरू हो जाती है, और इसका पता चलता है हमें अशोक के इंस्क्रिप्शन से। अशोक कहते हैं कि जो डेक्कन वाला एरिया है वहाँ तक तो मौर्यन डायनेस्टी कुछ ना कुछ थी, लेकिन उसके नीचे का जो एरिया था जहाँ पे चेरा, चोला, पांड्या ये लोग थे, इंस्क्रिप्शन में लिखा हुआ है ऐसा, इंस्क्रिप्शन नंबर टू में, जो चोला, चेरा और पांड्या थे वो आपके मौर्यन किंगडम में नहीं थे, पड़ोसी राजा थे, इंडिपेंडेंट किंगडम थे। तो वही बात बताइए कि इन द डेक्कन रीजन, मतलब कि आज का प्रेजेंट डे पार्ट्स, सारे नहीं पार्ट्स, आंध्र प्रदेश, कर्नाटका और महाराष्ट्र के एरिया में सातवाहनों लोगों ने अपनी फर्स्ट सेंचुरी बीसी में अपनी एक पावरफुल किंगडम बना ली। उसी के कंटेम्प्रेरी चेरा, चोला, पांड्या साउथ में रूल करते थे, वो तमीजगम में करते थे। फर्टाइल प्लेन है नीचे का, कावेरी का डेल्टा है, कृष्णा का डेल्टा है, इन नदियों के अराउंड गोदावरी का है। तमीजगम मतलब कि तमिल किंगडम, तमिल इलाम, तमिल देश। तो ये सारे जो थे नीचे उस टाइम पे देखिए तमिल ही थी जो थी, है ना। तो चाहे आप चेरा चोला पांड्या की बात करें, जो ऐसे साउथ इंडिया का मैप बनेगा तो यहाँ पे आपके चेरास थे, है ना, इधर चोलास थे और थोड़े ऊपर पांड्यास थे। तो ये सारा जो बनेगा ना, ऊपर क्या क्या है, पांड्यास तो नीचे तक ही गए, है ना, मदुरई वाले एरिया में। तो ये सारा जो एरिया था वो आपके साउथ इंडियन किंगडम में तमीज़गम के नाम से जाना जाता था। लेकिन आपको यहाँ पे ये बात याद रखनी है कि सातवाहन पहले आए थे, सातवाहन का एरिया ये वाला हो गया ना, सातवाहन पहले आए थे कि ये आपके तमीज़गम वाले एरिया के चेरा चोला पांड्या पहले आए थे, तो याद रखिएगा तमिल रूलर्स पहले आए थे, दो सेंचुरीज पहले आ चुके थे। सातवाहन तो आपके फर्स्ट सेंचुरी बीसी में आए थे, लेकिन आपके थर्ड सेंचुरी बीसी में ही आपके ये आ गए थे तीनों चेरा चोला पांड्या। इसका कैसे पता चलता है, जब आपके अशोक की इंस्क्रिप्शन को पढ़ोगे आप थर्ड सेंचुरी बीसी की, तो वहाँ पे उनका मेंशन किया हुआ है, लेकिन सातवाहन का मेंशन नहीं किया हुआ है।
ये जो डेक्कन किंगडम था और जो तमिल रीजन के किंगडम थे, मतलब ऊपर सातवाहन और नीचे के चेरा चोला पांड्या, उनमें काफ़ी सिमिलैरिटी हैं, कुछ डिसिमिलैरिटी भी हैं। अब इन चीज़ों की हिस्ट्री का पता कैसे चलता है? देखिए, कुछ तो आर्कियोलॉजिकल एविडेंसेज हैं, कुछ एपिग्राफिक एविडेंसेज हैं, कुछ न्यूमिस्मेटिस्टिक, न्यूमिस्मेटिक एविडेंसेज हैं। मैं सारी चीज़ आपको डिस्कस करके बताता हूँ। जब आप आर्कियोलॉजिकल एविडेंसेज की बात करोगे तो मैंने आपको पिछले कुछ लेक्चर्स में मेगालिथिक बरियल्स के बारे में पूरा पढ़ा दिया है। ये मेगालिथिक बरियल्स तो हुए थे तो बहुत पहले शुरू, अर्ली हिस्टोरिक पीरियड में शुरू हो गए थे। pt365 में भी पढ़ाया था, अलग से तमिलनाडु में भी पढ़ाया है, सारे स्ट्रक्चर पढ़ाए हैं मैंने आपको, ये कब शुरू हुआ था। लेकिन इनकी कहानी काफ़ी बाद तक आपको वहाँ पे मिलेगी साउथ इंडिया में। तो कुछ तो आर्कियोलॉजिकल एविडेंसेज में मेगालिथिक बरियल साइट से भी पता चलेगा। फिर आपने एंशिएंट साइट्स की, पोर्ट की, कैपिटल टाउन की, आप यूपीएससी पूछ रहा है ना कि ये जो है शहर के नाम एंशिएंट टाइम पे क्या थे, घंटाशाला क्या थी, तो वो आपका जैसे पोर्ट था वो उस टाइम का एंशिएंट टाइम पे। तो आपके साउथ इंडियन किंगडम में भी पोर्ट थे, कैपिटल टाउन्स थे, उनके कुछ आर्किटेक्चरल रिमेन मिलते हैं। और आर्किटेक्चरल रिमेन कैसे मिलते हैं, आप उसके लिए एक्सकवेशन वगैरह करते हो। तो ऐसे आपको आर्किटेक्चरल रिमेन्स एक्सकवेशन के बाद अगर मिले हैं तो अरिकमेडु में, कोडुमनाल में, अलंग, अलंगनकुलम में और उरायूर में मिले हैं। अब ये लोकेशंस को जब तक आप मैप पे देखेंगे नहीं कि आज ये कहाँ है ये लोकेशन, तो आपको याद नहीं रहेगा। चार लोकेशन है, अरिकमेडु, कोडुमनाल, अलंगनकुलम, अलगनकुलम और उरयूर। तो चलिए इन लोकेशन को देखा जाए सबसे पहले। ये आप लोकेशन यहाँ पे रेड वाला देख रहे हैं, तमिलनाडु के अराउंड यहाँ पे कोस्टल एरिया में। यहाँ पौंडीचेरी है और पौंडीचेरी में ही एक जगह है अरिकमेडु। तो आप अरिकमेडु कोई बोले कि आज वहाँ पे क्या है, तो पौंडीचेरी के अंदर ही अरिकमेडु पड़ता है, कैपिटल से चार किलोमीटर की दूरी पे है। यहाँ पे आपको एक्सकवेशन के बाद साउथ इंडियन किंगडम का बहुत पता चलता है। इनफैक्ट जो आप विकिपीडिया पे जो इमेज देख रहे हैं, हालांकि ये बीसी का नहीं है, है ना, जीसस क्राइस्ट के पहले का नहीं है, लेकिन सेकंड सेंचुरी एडी का जरूर है। ये अरिकमेडु में एक स्टैट्यू मिला ऐसा। तो यहाँ पे काफ़ी एक्सकवेशन के बाद काफ़ी चीज़ें मिली हैं। अरिकमेडु आपने देख लिया पौंडीचेरी। अब ये कोडुमनाल कहाँ है? कोडुमनाल है तमिलनाडु के एरोड डिस्ट्रिक्ट में। एक बार मैं आपको तमिलनाडु का पूरी मैपिंग करवा दूंगा, चिंता मत करिए। तमिलनाडु के एरोड डिस्ट्रिक्ट में कोडुमनाल नाम की एक विलेज है, यहाँ पे एक्सकवेशन की गई तो बहुत चीज़ें मिली। देखिए ये एक टाइम पे एंशिएंट ट्रेड का फ्लरिशिंग साइट था और इसको उस समय पे कोडुमनम बोला जाता था। और अगर आप इसका उल्लेख देखेंगे तो संगम लिटरेचर में आपको मैं थोड़ी देर में एक बुक पढ़ाऊंगा अगले लेक्चर में, पटीरू पत्तू। पटीरू पत्तू जो बुक थी संगम लिटरेचर की, उसमें कोडुमनाल के बारे में मेंशन किया हुआ है। नॉयर, नॉयल रिवर जो कि काफ़ी फेमस है तमिलनाडु में, वहाँ पे उसमें उसके अराउंड ही लोकेटेड है। अब नॉयल रिवर क्यों फेमस है? क्योंकि ये कावेरी की ट्रिब्यूटरी है। जब कावेरी की बात आ गई तो यूपीएससी का वेरी फेवरेट, चलिए कावेरी रिवर को ही देख लेते हैं। याद रखिएगा, कोई कुछ भी बोले, कावेरी बस दो स्टेट में फ्लो करती है। हाँ, उसका बेसिन हो सकता है कि केरल में भी हो, बेसिन हो सकता है कि पौंडीचेरी में भी हो, लेकिन कावेरी फ्लो करती है दो स्टेट में, कर्नाटक में और तमिलनाडु में। ये फ्लो देख रहे हैं, कर्नाटक में यहाँ से निकलती है, क्रॉस करके तमिलनाडु में आती है और यहाँ जाके सी में मिल जाती है। ये कावेरी का फ्लो है।
तो ये कर्नाटक का जिस एरिया जहाँ से कावेरी निकलती है वो जिला कौन सा है? वो डिस्ट्रिक्ट है को, कोडगु डिस्ट्रिक्ट है, ठीक है। कोडगु डिस्ट्रिक्ट है, वेस्टर्न घाट में लोकेटेड है ये एरिया कोडगु डिस्ट्रिक्ट, तो वहाँ के पहाड़ियों से निकलता है। तो पहाड़ियाँ कौन सी हैं? वो ब्रह्मगिरी रेंज है। जगह कौन सी है? देखिए ताल कावेरी, ताल कावेरी मतलब कावेरी का तालाब जहाँ से कावेरी निकलती है। ताल कावेरी ब्रह्मगिरी रेंज में है वेस्टर्न घाट्स में, और ये ब्रह्मगिरी रेंज जो है वेस्टर्न घाट्स में जहाँ से कावेरी निकलती है ताल कावेरी से, वो जगह जो है कोडगु डिस्ट्रिक्ट है कर्नाटका का। याद रखिएगा काफ़ी हाई एल्टीट्यूड है, one three four one kilometre के ऊपर से ये नदी निकलती है, तो याद रखिएगा बे ऑफ बंगाल में जाके मिल जाती है यहाँ पे। अगर साउथ इंडिया में बात करें तो सबसे लंबी रिवर जो है वो गोदावरी है, सेकंड में कृष्णा है और थर्ड में कावेरी है। तमिलनाडु में ये लार्जेस्ट रिवर है। इनफैक्ट कावेरी आप देखिए एक तरह से तमिलनाडु को डिवाइड कर रही है बीच से, नॉर्थ तमिलनाडु और साउथ तमिलनाडु में। इंडिया के जो सेवन होली रिवर्स हैं उसमें आपके कावेरी का नाम भी है। ट्रिब्यूटरीज का नाम बता देता हूँ, यूपीएससी का फेवरेट, हरांगी, हेमावती, कबीनी, भवानी। देखिए नाम कबीनी, भवानी याद रहेगा ना, हरांगी, हेमावती, कबीनी, भवानी, लक्ष्मण तीर्थ, नोयल आ गया, नोयल आ गया। नोयल क्यों फेमस है हमारे लिए? हमारे तमिलनाडु की हिस्ट्री में नोयल क्यों फेमस है? कोडू मनाल नाम का एंशिएंट साइट नोयल रिवर के लोकेशन पे लोकेटेड है, एरोड डिस्ट्रिक्ट में तमिलनाडु के। उसके अलावा अर्कावती, फिर से बोल देता हूँ ट्रिब्यूटरी के नाम, हरांगी, हेमावती, कबीनी, भवानी, लक्ष्मण तीर्थ, नोयल और अर्कावती। अगर रिवर बेसिन की बात करें तो मैंने आपको पहले ही बोल दिया था तीन स्टेट हैं और एक यूनियन टेरिटरी है, तमिलनाडु है, कर्नाटक है, केरल भी है। रिवर बेसिन की बात करेंगे तो ये पूरा एरिया आ जाएगा, ठीक है, केरल, तमिलनाडु, कर्नाटक, और साथ ही साथ आपके यहाँ पे फ्लो करके जा रही है ना तो पौंडीचेरी भी आ जाएगा, पुडुचेरी भी आ जाएगा। याद रखिएगा कर्नाटक में जो यहाँ पे तमिलनाडु में क्रॉस करके आती है वहाँ पे देखिए शिवन समुद्र, शिवन समुद्र नाम का एक फॉल ये बनाती है जो कि काफ़ी फेमस है, हमारे कॉलेज के लोग कई बार जाते भी थे। Shivana Samudra falls located on Kaveri river. ये एक जो है फॉल वो कर्नाटक वाले एरिया में लोकेटेड है। एक डिस्ट्रिक्ट है चमराजानगर, चमराजानगर जो भी है, चमराजनगर जैसा भी है, चमराजनगर में शिव समुद्रम फॉल्स कावेरी पे लोकेटेड है। कर्नाटक के मांड्या डिस्ट्रिक्ट में यहाँ पे एक बर्ड सेंचुरी लोकेटेड है उस कावेरी के ही बेसिन में, रंगन तीतु बर्ड सेंचुरी। अब मेरे दोस्त क्या बस वो शिव समुद्र फॉल फॉल देखने जाते थे? नहीं, शिव समुद्रन फॉल के अलावा वो होगेनक्काल फॉल भी देखने जाते थे। प्रोनाउंसिएशन के लिए माफ़ करिएगा, मैं तो होगेनक्काल ही बोलता हूँ। होगेनक्काल फॉल क्या है? ये जैसे ही कावेरी कर्नाटक से तमिलनाडु में घुसती है तो तमिलनाडु में जिस डिस्ट्रिक्ट में जाती है उस डिस्ट्रिक्ट का नाम है धर्मपुरी डिस्ट्रिक्ट। जैसे ही वो सडनली फ्लैट प्लेन में जाती है, है ना, वहाँ से मियंडर होती ड्रॉप करके जो फॉल बनता है वहाँ पे होगेनक्काल फॉल बोलते हैं। ये बहुत फेमस है, ये तमिलनाडु के आपके धर्मपुरी डिस्ट्रिक्ट में पड़ेगा।
उसी के आगे मेट्टूर नाम की जगह है सालेम डिस्ट्रिक्ट में, सेलम डिस्ट्रिक्ट में, वहाँ पे स्टैनली रिजर्वायर जो है उसी कावेरी पे लोकेटेड है। कहानी यहीं तक नहीं होगी, रोड तो है, नमक्काल डिस्ट्रिक्ट भी है और साथ ही साथ करूर डिस्ट्रिक्ट भी है, वहाँ से पास करेगी और फिर वहाँ पे एक मयानूर डैम बनता है। ये करूर डिस्ट्रिक्ट बिल्कुल याद रखिएगा क्योंकि मैं इसको कुछ रिलेट कराने वाला हूँ थोड़ी देर में। फिर ये तिरुचिरापल्ली डिस्ट्रिक्ट भी जाती है जिसको हम लोग त्रिची भी बोलते हैं। फिर very important, very important ancient capital Thanjavur district भी जाती है। याद रखिएगा सारी, जो तिरुचिरापल्ली डिस्ट्रिक्ट बोल रहा हूँ, करूर बोल रहा हूँ, थंजावुर बोल रहा हूँ, बिल्कुल याद रखिएगा आप। अगर आप इसकी ट्रिब्यूटरी को एक बार फिर से देखना चाहें तो देख सकते हैं, हरांगी, हेमावती, लक्ष्मण तीर्थ, एक अमरावती रिवर भी है, चलिए भवानी, कबीनी, नोयल और अर्कावती। मैंने आपको मेट्टूर डैम और उससे बनने वाले स्टैनली रिजर्वायर के बारे में तो बता दिया, मेट्टूर मतलब सेलम वाली जगह। एक चीज़ मैंने नहीं बताई जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, कृष्णा राजा सागर डैम। ये कृष्णा राजा सागर डैम भी कावेरी पे बना हुआ बहुत फेमस डैम है, लेकिन ये है कहाँ? ये तमिलनाडु में नहीं है, ये कर्नाटक में है। कृष्णा राजा सागर डैम जो है देखिए कर्नाटक में लोकेटेड है और जो डिस्ट्रिक्ट है वो मांड्या डिस्ट्रिक्ट है। मैसूर में जो राजा थे, पहले महाराज थे वाडियार डायनेस्टी के, कृष्णा राजा वाडियार फोर जो महाराजा थे मैसूर के, उन्होंने ये डैम कंस्ट्रक्ट किया था, इसलिए इसका नाम कृष्णा राजा सागर डैम रखा हुआ है। आपको सोच के लगेगा कि हो सकता है कि ये बहुत एंशियंट डैम होगा, नहीं, इसको, इसके कंस्ट्रक्शन में जो चीफ इंजीनियर थे वो एम विश्व-, विश्वेश्वरैया थे और इन पे क्वेश्चन आ चुका है यूपीएससी में पिछले साल ही मेंस में। सर एम विश्वेश्वरैया पूरा नाम तो मैं नहीं शायद पढ़ पाऊंगा, बट एनी में पूरा नाम आपको जानने की जरूरत नहीं है। 1860 में जन्म हुआ था, इनकी मृत्यु हुई 1962 में। सिविल इंजीनियर थे और एक स्टेट्समैन भी थे, है ना। मैसूर के दीवान भी रहे थे, इसीलिए उन्होंने डैम के कंस्ट्रक्शन में चीफ इंजीनियर की पदवी ली थी। इनकी खासियत यह है कि इनको भारत रत्न मिला था 1955 में, नाइटहुड भी मिला था ब्रिटिश से। अब ये इतने इंपॉर्टेंट क्यों है कि यूपीएससी ने क्वेश्चन पूछा? क्योंकि फिफ्टींथ सितंबर जो उनका बर्थडे है वो इंडिया में इंजीनियर्स डे की जगह, इंजीनियर्स डे की तरह सेलिब्रेट किया जाता है, और बस इंडिया में नहीं, साथ ही साथ श्रीलंका और तंजानिया में भी। समझ गए? ये फ्लो है कावेरी का। अब मैं आपको एक बार तमिलनाडु के डिस्ट्रिक्ट दिखा देता हूँ। डिस्ट्रिक्ट इसलिए बता दे रहा हूँ क्योंकि आपको फिर दिमाग में बाद में नहीं रहेगा तो मैं लोकेशन बताऊंगा तो क्लियर नहीं होगा, तो एक बार देख लीजिए, मैं फिर से लौट के लोकेशन पे आऊँगा, कोई चिंता नहीं। ऊपर आंध्र प्रदेश का यहाँ पे रयाल सीमा नाम की एर, नाम का एरिया है, चार डिस्ट्रिक्ट पढ़ते हैं, बहुत अच्छे से पढ़ाया है। यहाँ पे नॉर्थ में तो आंध्र प्रदेश है, ठीक है, याद रखिएगा तेलंगाना नहीं, नॉर्थ में आंध्र प्रदेश है। इसके नॉर्थ वेस्ट साइड में कर्नाटक है और ईस्टर्न साइड में केरल है, और इधर पौंडीचेरी है यहाँ पे ईस्टर्न साइड में, सॉरी वेस्टर्न साइड में केरल है, नॉर्थ वेस्टर्न साइड में कर्नाटक है, नॉर्दर्न साइड में आंध्र प्रदेश है और ईस्टर्न साइड में यहाँ पे पौंडीचेरी या पुडुचेरी है। चलिए ऊपर से शुरू करते हैं। सबसे ऊपर क्या है?
तिरुवल्लूर, ये तिरुवल्लूर आपको याद नहीं रखना है, यहाँ से लोकेशन बहुत कम बनेगा। चेन्नई देखिए यहाँ पे, very good, Chennai coastal area में। चेन्नई के बगल में देखिए कांचीपुरम, ये बहुत आपको बार बार मैं मेंशन करूंगा कांचीपुरम। चेंगलपट्टू थोड़ा बहुत मेंशन करूंगा कांचीपुरम के पास। मैं मेंशन करूंगा आपको विल्लुपुरम, तिरुवन्नामलाई। देखिए मलाई, मलाई याद रखिए, मलाई तो हमेशा तमिलनाडु। तिरुवन्नामलाई, विलुपुरम ये मैं मेंशन करूंगा। विलुपुरम के पास ये पौंडीचेरी है, ये यूनियन टेरिटरी है, पौंडीचेरी के और भी इंडिया में लोकेशन है हालांकि, लेकिन तमिलनाडु से जो सटा हुआ है वो ये वाला लोकेशन है, अभी उसको इतना याद रखिए। कडलौर बहुत मेंशन नहीं करूंगा, यहाँ कल्लाकुरिची है, बहुत मेंशन नहीं करूंगा, ठीक है। ऊपर जो वेल्लोर का एरिया है वहाँ पे दूसरे तरीके से मेंशन करूंगा, वेल्लोर का नाम नहीं आएगा, रानीपेट का नाम नहीं आएगा, बगल के जो डिस्ट्रिक्ट है, लेकिन कभी-कभी मेंशन करूंगा वहाँ की लोकेशन। तिरुपत्तूर बहुत नाम नहीं आएगा। यहाँ पे देखिए कृष्णागिरी है, आपको कृष्णागिरी का नाम बहुत ज़्यादा नहीं आएगा। धर्मपुरी है, नहीं आएगा। सेलम अभी अभी बताया थोड़ी देर पहले, मेट्टूर डैम, नमक्काल बताया था थोड़ी देर पहले, वहाँ से निकलती है कावेरी। करूर बताया था ना, ठीक है, करूर भी बताया था। और ये पुडुकोटाई बहुत नाम नहीं आएगा। यहाँ नाम आएगा, ये देखिए एकदम कोस्टल एरिया में एक डिस्ट्रिक्ट है नागपत्तिनम, नागपत्तिनम का नाम बहुत लूंगा। बगल में तिरावूर है, नॉट वेरी इंपॉर्टेंट। देखिए आपका यहाँ पे लोकेशन है कराईकाल। कराईकाल क्यों खास है फिर? कराईकाल पौंडीचेरी का ही एरिया है। तो ध्यान रखिएगा तमिलनाडु वाले एरिया में पौंडीचेरी के या पुडुचेरी के दो डिस्ट्रिक्ट हो गए, याद रखिएगा। पुडुचेरी में चार डिस्ट्रिक्ट हैं, ठीक है। ये तो पुडुचेरी में चार डिस्ट्रिक्ट में दो लोकेशन जो हैं आपके ईस्टर्न कोस्ट पे हैं, तमिलनाडु वाले एरिया में। तमिलनाडु वाले एरिया में बोल रहा हूँ तो तमिलनाडु में नहीं, यूनियन टेरिटरी। एक तो यहाँ पे पुडुचेरी हो गया, दूसरा कराईकाल हो गया। व्हाट अबाउट अदर्स टू, मैं आपको दिखाता हूँ। चलिए पुडुचेरी की मैपिंग करते हैं। पुडुचेरी में चार डिस्ट्रिक्ट हैं। एक तो यहाँ पे ऊपर जो मैंने आपको बताया था वो पुडुचेरी है, डिस्ट्रिक्ट है, और पुडुचेरी यूनियन टेरिटरी, ठीक है। तो पुडुचेरी यूनियन टेरिटरी में पहला जो डिस्ट्रिक्ट है वो पुडुचेरी है, वो तमिलनाडु वाले कोस्टल एरिया में। दूसरा भी तमिलनाडु वाले कोस्टल एरिया में थोड़ा नीचे कराईकाल है। तीसरा कहाँ है? ये लोकेशन देखिए, केरल से सटा हुआ आपके वेस्टर्न कोस्ट पे ये जो एरिया है, ये जो डिस्ट्रिक्ट है, इसको हम लोग माहे डिस्ट्रिक्ट बोलते हैं। ये भी आपके पुडुचेरी का पार्ट है, अलग अलग लोकेशन में है, देख रहे हैं। और चौथा जो है ये यनम नाम का डिस्ट्रिक्ट है, ये भी पुडुचेरी से बिलोंग करता है, ये आंध्र प्रदेश के कोस्टल एरिया में है। इन चार लोकेशन से ही पुडुचेरी का निर्माण होता है। पहला पुडुचेरी डिस्ट्रिक्ट, दूसरा कराईकाल डिस्ट्रिक्ट, तीसरा माहे डिस्ट्रिक्ट, ये केरल वाले एरिया में, और चौथा जो आंध्र प्रदेश वाले एरिया में उसको बोलते हैं यनम डिस्ट्रिक्ट। ठीक है, तो थंजावुर वगैरह हो गए, तिरुचिरापल्ली हो गया, इंपॉर्टेंट करूर भी हो गया, तिरुपुर बहुत इंपॉर्टेंट नहीं आएगा, चिंता मत करिए। कोयम्बटूर आ सकता है यहाँ पे। नीलगिरीज नाम का एक डिस्ट्रिक्ट भी है, नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व तो आपको पढ़ाया ही मैंने। इरोड वगैरह हो गए, डिंडीगुल डिस्ट्रिक्ट है, Theni district very famous. Theni district क्यों है याद रखिए, कुछ तो न्यूक्लियर वगैरह का रिसर्च चल रहा था, याद करिए। मदुरई वेरी इंपॉर्टेंट, मदुरई जो है पांड्यन किंगडम का कैपिटल रहा था। यहाँ पे जो रिवर बहती है उसका नाम वैगई रिवर है, मदुरई में वैगई रिवर बहती है।
अब बाकी आपके मदुरई में मीनाक्षी टेम्पल आप तो सुना ही होगा। ये शिवगंगाई डिस्ट्रिक्ट है, बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है, रामनाथपुरम डिस्ट्रिक्ट है। रामनाथपुरम डिस्ट्रिक्ट में जो आइलैंड बनता है वो रामेश्वरम है। एपीजे अब्दुल कलाम वहीं से बिलोंग करते थे। थूथुकुडी डिस्ट्रिक्ट, थूथुकुडी डिस्ट्रिक्ट, ये क्या है? टूटीकोरिन, स्टेरलाइट वाला इशू याद करिए। बाकी ये विरुद्धनगर और तेनकासी ये बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है। नीचे कन्याकुमारी कई बार लोग कंफ्यूज होकर केरल कर देते हैं मार्क कि केरल जो है इंडिया का साउदर्न मोस्ट पार्ट है, यहाँ पे मेनलैंड में, no, it's Kanyakumari which falls in Tamil Nadu. या और ये क्या है? तिरुनेलवेली, तिरुनेलवेली, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट लोकेशन है। तो सेलम कहाँ गया? सेलम यहाँ पे था। चलिए सारी चीज़ें हम डिस्कस हो गई, अब मेन कंटेंट पे आते हैं। चार लोकेशन थी, अरिकमेडु एक्सकवेशन, कोडुमनाल एक्सकवेशन, लेकिन दो लोकेशन अभी डिस्कस नहीं हुई चार में से। एक तो है अलगनकुलम, दूसरा है उरैयूर। थोड़ी देर पहले मैंने आपको रामनाथपुरम डिस्ट्रिक्ट दिखाया ना, वहीं पे ये एक्सकवेशन साइट लोकेटेड है जिसका नाम है Alagankulam. Alagankulam is a village located on the east coast in the Ramanathapuram district. समझ गए? जो मदुरई से फ्लो कर रही थी वैगई रिवर, वो यहाँ भी फ्लो करती है, रामनाथपुरम डिस्ट्रिक्ट में भी वैगई रिवर। अब ये उरैयूर बहुत इंपॉर्टेंट है, जो चौथा वाला लोकेशन है एक्सकवेशन का उरैयूर। उरैयूर देखिए सबसे पहले तो तिरुचिरापल्ली डिस्ट्रिक्ट में, अगर आप भूल गए होंगे तो मैं आपको दिखा देता हूँ तिरुचिरापल्ली डिस्ट्रिक्ट कहाँ पे था। देखिए तिरुचिरापल्ली डिस्ट्रिक्ट यहाँ पे त्रिची, तो वहीं पे उरैयूर लोकेटेड है। लेकिन उरैयूर इतना इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि it was the capital of the early Cholas. मैं आपको थोड़ी देर में बताने वाला हूँ। जो एंशियंट तमिल किंगडम था, एंशियंट तमिल कंट्री जो था संगम टाइम वाला, उसमें से चेरा चोला पांड्या में जो अर्ली चोलास थे उनका कैपिटल ये उरैयूर ही था, जो कि त्रिची डिस्ट्रिक्ट में पड़ेगा, तिरुचिरापल्ली डिस्ट्रिक्ट में पड़ेगा। तो अभी तक हमने आर्कियोलॉजिकल जो एविडेंसेज है उसमें मेगालिथिक ब्यूरियल के बारे में तो पहले पढ़ लिया था। बाकी आर्किटेक्चरल रिमेन्स हमें कुछ एक्सकवेशन से मिली हैं, तो अरिकमेडु, कोडुमनाल, अलगनकुलम और उरैयूर में मिले हैं, चारे लोकेशन डिस्कस कर लिए। अब कुछ जगह आपको कई इसमें से जो स्टेट चलाते थे रा-, राजा लोग, तो कई बार वो बुद्धिज़्म को बढ़ावा देते थे या जैनिज्म को बढ़ावा देते थे, उनकी मर्जी है, या हिंदुइज्म को दे। तो कुछ बुद्धिस्ट साइट भी मिलेंगी जहाँ से आपको कुछ स्तूप और चैत्य मिलेंगे, जिससे पता चलता है इन राजाओं के बारे में। ऐसे स्तूप और चैत्य नॉर्थ इंडिया में तो लोकेटेड हैं ही, लेकिन साथ साथ आंध्र प्रदेश और कर्नाटक के रीजन में भी लोकेटेड है। इनफैक्ट सातवाहना को पता है आपको, सातवाहना को पुराणों में आंध्रा ही बोला जाता था, ठीक है। तो आंध्र प्रदेश और कर्नाटक के रीजन में स्तूप और चैत्य लोकेटेड है, जैसे कि अमरावती का स्तूप हो गया, नागार्जुन कोंडा हो गया। तो ये अमरावती के स्तूप और नागार्जुन कोंडा के स्तूप कहाँ पे लोकेटेड हैं? सबसे पहले बात करेंगे अमरावती स्तूप की। हालांकि इसमें ncert में फाइन आर्ट मैंने आपको पढ़ने को बोला, वहाँ पे बहुत ज़्यादा डिटेल है, थोड़ी बहुत डिटेल हम लोग भी देख लेते हैं यहाँ पे। इसकी सबसे बड़ी खासियत तो ये है कि वो रूइंस में है, एकदम बर्बाद हो चुका है। सांची जैसा ये कंजर्व्ड प्रिजर्व्ड नहीं है, रूइंस में है, बुद्धिस्ट मॉन्यूमेंट है। इसको बनाया गया था देखिए थर्ड सेंचुरी बीसी से लेके 250 एडी के बीच में कभी बनाया गया था। ये लोकेटेड है गुंटूर जिला जो है आंध्र प्रदेश का, वहाँ पे अमरावती नाम का विलेज है। अगर आप बात करें तो इस लोकेशन की बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस है, थोड़ी देर बाद वो बताता हूँ पहले ही, लेकिन आपको आंध्र प्रदेश में गुंटूर जिला कहाँ पे है ये जानना चाहिए।
यहाँ पे लोकेटेड है, यहाँ पे लोकेटेड है गुंटूर जिला, बिल्कुल एकदम समुद्र के आसपास में। इसी गुंटूर जिले में अमरावती नाम की लोकेशन है, वो एक टाउन है। किस रिवर के बैंक पे है ये अमरावती? कृष्णा रिवर के बैंक पे, गुंटूर जिले में। मैं आगे आपको चिंता मत करिए, कृष्णा रिवर का भी उसी तरह की डिटेलिंग दूंगा जैसे कावेरी की दी है, लेकिन आज तमिलनाडु वाले हिस्ट्री में कावेरी पे बहुत ज़्यादा फोकस है तो मैंने कावेरी का बताया। आगे थोड़े ऊपर भी चलेंगे, पलवाज वगैरह देखेंगे, सब कुछ देखेंगे, तो मैं आपको आगे गोदावरी कृष्णा का भी डिटेल दे दूंगा इसी ancienthistory के लेक्चर्स में। अब ये अमरावती जगह आजकल भी इतना न्यूज़ में क्यों है? क्योंकि नए आंध्र प्रदेश का जो आंध्र प्रदेश कैपिटल रीजन बन रहा है उसमें काफ़ी अच्छा खासा पार्ट ये अमरावती का भी है, जो कि गुंटूर जिले में पड़ता है। इनफैक्ट नए कैपिटल का नाम तो अमरावती इसीलिए दिया गया है क्योंकि उसमें अमरावती का अच्छा खासा पार्ट है और एक एंशिएंट सिटी है, ये एंशिएंट टाउन है। देखिए जो कैपिटल बनेगा वो अमरावती बनेगा और उसके around Andhra Pradesh capital region बनेगा, वो मेट्रोपॉलिटन रीजन बनेगा, जैसे दिल्ली का है नेशनल कैपिटल रीजन। तो अगर आप पूरे आंध्र प्रदेश कैपिटल रीजन की बात करेंगे, देखिए कैपिटल तो अमरावती फाइन, वो तो मैंने पहले ही हमने लोकेट कर लिया गुंटूर जिले में, लेकिन अगर आंध्र प्रदेश कैपिटल रीजन की बात करेंगे तो उसमें थोड़ा बहुत देखिए विजयवाड़ा, गुंटूर और तेनाली डिस्ट्रिक्ट भी पड़ेंगे। अच्छा, यहाँ पे थोड़ा माफ़ करिएगा, ये जो विजयवाड़ा है, विजयवाड़ा सिटी है लेकिन ये लोकेटेड है कृष्णा डिस्ट्रिक्ट में। गुंटूर तो चलिए अलग से डिस्ट्रिक्ट है, वहाँ का हम लोग अमरावती ले लेंगे। और ये जो तेनाली नाम की जगह आप देख रहे हैं ये भी अलग से डिस्ट्रिक्ट नहीं है, ये भी गुंटूर में ही पड़ता है। तो आंध्र प्रदेश कैपिटल रीजन का एरिया कुछ ऐसा बनेगा, गुंटूर डिस्ट्रिक्ट देख रहे हैं उसका पार्ट रहेगा और कृष्णा डिस्ट्रिक्ट देख रहे हैं उसका पार्ट रहेगा। और देखिए बीच में से ऐसे जो है अमरावती से होकर कृष्णा रिवर फ्लो कर रही है, बे ऑफ बंगाल में चली जाएगी। अब इसकी फाउंडेशन किसने रखी थी इस पर बहुत विवाद है। कहते हैं कि ये जो स्तूप था या महाचैत्य जो था प्रोबेबली इसको फाइंड किया गया था थर्ड सेंचुरी में अशोक के द्वारा ही, लेकिन इस पर कोई जो है डिसाइसिव एविडेंस पूरा फाउंडेशन का अच्छे से नहीं मिला है और ये रुइंस में तो कुछ खास के पता भी नहीं चलता खास करके। अब ये नागार्जुन कोंडा कहाँ है? नागार्जुन कोंडा भी आपके गुंटूर जिले में ही पड़ेगा। देखिए Nagarjuna Konda is historical town now an island located near Nagarjuna Sagar in Guntur district of the Indian state of Andhra Pradesh. Telangana से बॉर्डर शेयर करता है आपका गुंटूर जिला, वहाँ पे पड़ेगा ये नागार्जुन कोंडा। और अमरावती भी वहीं पे पड़ेगा गुंटूर जिले में। 160 किलोमीटर दूरी है, 160 किलोमीटर की दूरी है नागार्जुन कोंडा और अमरावती स्तूप के बीच में। याद रखिएगा यहाँ पे मैंने नागार्जुन सागर डैम बोला है। नागार्जुन सागर डैम जैसे आपका कृष्णा राजा सागर डैम किस पे था? कावेरी पे था। लेकिन नागार्जुन सागर डैम किस पे है? कृष्णा रिवर पे। याद रखिएगा, गोदावरी या कावेरी आप टिक मार करके मत आइएगा। तो इन दो जो हैं अमरावती और नागार्जुन कोंडा में भी हमें थोड़े बहुत सबूत मिल जाते हैं आपके साउथ इंडियन किंगडम के। अगर हम कुछ और सबूत देखें, कॉइन्स के बारे में स्टडी करें तो आपको पता है ना कॉइन की स्टडी को न्यूमिस्मेटिक आर्ट बोलते हैं। तो कुछ न्यूमिस्मेटिक जो वहाँ पे सबूत मिलेंगे। सातवाहन पीरियड तो शुरुआत हुई आपके फर्स्ट सेंचुरी बीसी में, लेकिन उसके पहले ही आपको कुछ प्री सातवाहन चीफटेन मतलब छोटे बहुत जो रूलर थे उनके भी आपको कॉइन मिल जाएंगे। रिफाइंड कॉइन ना ही कॉइन ना ही मिले लेकिन आपको कॉइन मिलेंगे। कई बार रानियों के भी वहाँ पे जो है सातवाहन डायनेस्टी में तो रानियों की इमेज भी कॉइन पे बनाई जाती थी, just like British Roman empire, Roman empire है ना।
ब्रिटिश भी एम्पायर, रोमन एम्पायर दोनों में कई बार रानियों के होते थे ना कॉइन पे इमेज, उसी तरह कई बार सातवाहन में भी राजा अपनी रानियों के कॉइन पे इमेज बनवाते थे। लेकिन उसके पहले के भी आपको प्री सातवाहन पीरियड के भी आपको कुछ कॉइन मिल जाएंगे, सातवाहन पीरियड के भी कॉइन मिल जाएंगे। कहाँ मिलेंगे? आंध्र प्रदेश और कर्नाटक के रीजन में, क्योंकि डेक्कन रीजन की बात हो रही है, बहुत नीचे साउथ में मत जाइएगा तमिल में। I am talking about Maharashtra, Andhra Pradesh और कौन सा एरिया, महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश और कर्नाटक का एरिया, डेक्कन की बात कर रहा हूँ। तो अब यहाँ पे ही समझाया कि स्तूप क्या होता है। देखिए स्तूप क्या होता है, जो बुद्धिस्ट रेलिक है, एक तरह का ये फ्यूनररी माउंड है। करते क्या है कि सबसे पहले आप उसको बुद्धिस्ट रेलिक रख दीजिए, एशेज रख दीजिए। देखिए Buddhist stupas evolve out of the burial of the ashes of the mortal remains of Buddha. Buddha के कुछ मोर्टल रिमेन वहां पे रख दिए। उसके बाद क्या करेंगे कि उसके ऊपर माउंट क्रिएट कर देंगे। तो यही होता है स्तूप। Buddhist sacred architecture originated with the eight stupas where the ashes were divided. Eight स्तूप में डिवाइड किए गए थे। हेमिस्फेरिकल शेप होता है, देख लीजिए, बहुत अच्छा ड्रॉ भले नहीं किया हो। स्तूपा सिंबलाइजेस द यूनिवर्स. स्तूपा का सिंबलाइजेशन जो है वो यूनिवर्स का है, वो गोलाकार। और Buddha represents the emperor of the spiritual universe. अगर कोई स्पिरिचुअल यूनिवर्स, कोई अगर कोई रजवाड़े की जगह हो तो बुद्ध जो हैं उसके राजा हैं, क्योंकि स्पिरिचुअलिटी के जो हैं वो उन्होंने बुद्धिज्म का जो अटेनमेंट होता था ना परंतक, उसको अचीव कर लिया है। The stupa has a path around for devotional circumambulation, path बना होता है। स्तूपा वगैरह के स्ट्रक्चर जो है मैं आपको आर्ट एंड आर्किटेक्चर वगैरह में पढ़ाऊंगा, यहाँ नहीं पढ़ना है। जब न्यूमिस्मेटिक आर्ट की बात होगी, सबूत की बात होगी, तो क्या बस सातवाहन की बात होगी, प्री सातवाहन की बात होगी? नहीं, यहाँ पे जो चेरा, चोला, पांड्या तीन किंगडम बनेंगे। उसके अलावा जो छोटे बहुत जो चीफटेंस थे, संगम एज के छोटे बहुत जो राजा थे, उनके भी छोटे बहुत राजाओं के भी वहाँ पे कॉइन मिलेंगे न्यूमिस्मेटिक वाले सबूतों में। अब इनका ट्रेड आपको याद रखिएगा, संगम एज में हमारा ट्रेड वहाँ पे साउथ से रोमन एम्पायर, ग्रीक एम्पायर बहुत के साथ होता था, साउथ अफ्रीका, इजिप्ट वगैरह के साथ होता था। तो वहाँ से जो कॉपर, सिल्वर और गोल्ड के कॉइन आते थे, हम आपस में कंट्री में करते थे तो हम तो बार्टर बार्टर में कर लेते थे। लेकिन जब रोमन एम्पायर से हमें स्वीट वाइन मंगवाना है, है ना, हॉर्सेज मंगवाने हैं, ऐसी चीज़ें जब मंगवानी होती थी तो हम तो उनको कुछ दे देते थे अनाज वगैरह। लेकिन अगर उन्हें हमसे कुछ अनाज वगैरह चाहिए और हमें उनके बदले में कुछ नहीं लेना है, तो हमें कॉपर के, सिल्वर के, गोल्ड के कॉइन, सिल्वर और गोल्ड के कॉइन तो आपको बहुत ज़्यादा मिलेंगे रोमन एम्पायर के इस एरिया में, जो अरिकमेडु वगैरह मैंने आपको बताया थोड़ी देर पहले, है ना, कोडुमनाल वगैरह, वहाँ से सिल्वर और गोल्ड के कॉइन आपको बहुत मिलेंगे रोमन एम्पायर के। ट्रेड था इस्टेब्लिश्ड। दूसरा होता है, एक होता है एपिग्राफिक एविडेंस। एपिग्राफिक मतलब इंस्क्रिप्शन करना, है ना, पत्थरों वगैरह पे इंस्क्रिप्शन जो है लिखी हुई चीज़ें। तो जब आप अशोक के इंस्क्रिप्शन को पढ़ेंगे तो पहले तो साउथ में आंध्र और कर्नाटक के नॉर्दर्न जो पार्ट था, आंध्रा और कर्नाटक का, महाराष्ट्र का, वहाँ पे मौर्यन एम्पायर था, तो वहाँ पे आपको अशोकन इंस्क्रिप्शन मिल जाएंगे। तो प्राकृत में लिखे हुए हैं, तो वहाँ पे भी कुछ एविडेंसेज हैं, ऐसी बातें लिखी हुई हैं। अभी उसके अलावा देखिए तमिल ब्राह्मी इंस्क्रिप्शन आपको मिलेंगे तमिलनाडु और केरल के केव्स में, उसके जैसे कुछ एग्जाम्पल हैं तमिलनाडु और केरल के केव्स में। तो केरल में कौन था? चेराज वगैरह थे। तमिलनाडु में आपके चोल थे, पांड्य थे।
तो इन लोगों ने जो इंस्क्रिप्शन करवाया केरल और तमिलनाडु में, वहाँ पे आपको तमिल ब्राह्मी में इंस्क्रिप्शन मिलेंगे, जैसे मंगुलम में मिलेगा, जम्बाई में मिलेगा, पुगलूर में मिलेगा। अब ये लोकेशन कहाँ है? अब ये तीन लोकेशन है जहाँ से आपको तमिल ब्राह्मी इंस्क्रिप्शन मिले हैं, मंगुलम, जम्बाई और पुगलूर। अगर मैं ये लोकेशन आपको माइक्रोस्कोपिकली दिखाऊं तो आपको यहाँ पे समझ में नहीं आएगा क्योंकि इनकी बहुत इंपॉर्टेंस नहीं है, कोई रिवर वगैरह का नहीं है। ये किसी डिस्ट्रिक्ट में लोकेटेड होंगे तो मैं आपको डिस्ट्रिक्ट दिखा दूंगा, उससे आपका तमिलनाडु का डिस्ट्रिक्ट का थोड़ा फिर से रिवीजन हो जाएगा। डिस्ट्रिक्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको अभी नहीं पता चलेगा। आगे जब मैं सीरीज लेकर आऊँगा स्टेट बाय स्टेट, जहाँ पे मैं आपको सारे स्टेट की ओरिजिन कैसे हुई थी, लैंग्वेजेस कहाँ हैं, क्या है वहाँ की, वहाँ की ट्राइब्स क्या हैं, वहाँ के artandculture, architecture क्या है, क्या डांस है, क्या फेस्टिवल है, क्रॉपिंग क्या होती है, वहाँ मिनरल क्या होते हैं, रिवर्स कौन सी हैं, नेशनल पार्क कौन से हैं, बायोस्फीयर रिजर्व है कि नहीं है, ठीक है, डैम है कि नहीं है कोई खास, ये सारी चीज़ें, रामसर साइट है कि नहीं है, बर्ड, बर्ड सेंचुरी भी अगर कुछ इंपॉर्टेंट हुआ, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कुछ इंपॉर्टेंट हुआ, तो सारी चीज़ें मैं आपको कवर कराने वाला हूँ, तब आपको पता चलेगा। हालांकि वो बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है, इट विल टेक टाइम, वो प्रोबेबली जनवरी के बाद मैं शुरू करूँगा, लेकिन ऑलमोस्ट सारा जीएस जो है उस सीरीज में खत्म हो जाएगा। तो मंगुलम, जम्बाई और पुगलूर कहाँ पे लोकेटेड हैं? चलिए आइए फिर से तमिलनाडु के मैप में, डिस्ट्रिक्ट वाले मैप में, ये पूरा आ गया तमिलनाडु का मैप, देखते हैं। मैंने आपको थोड़ी देर पहले मदुरई दिखाया था, वैगई रिवर वाला एरिया और पांड्यन किंगडम का कैपिटल भी। मदुरई में ही मंगुलम नाम की एक जगह है, तो आपका मदुरई में मंगुलम हो गया, ठीक है। तो जम्बाई और पुगलूर कहाँ पे हैं? ये इरोड जिला देख रहे हैं, जम्बाई इरोड में लोकेटेड है। तो पुगलूर कहाँ है? ये करूर जिला, यहाँ पे पुगलूर लो-, पुगलूर लोकेटेड है। तो आपको याद हो गया, याद रखने की जरूरत नहीं है, मैं बस एक आइडिया दे रहा हूँ, ठीक है, ताकि आपके दिमाग में चीज़ें जो है लॉन्ग लास्टिंग बसे, लॉन्ग लास्टिंग बसे जब आप इस लेक्चर को फिर से देखें। मंगुलम मदुरई में, जम्बाई इरोड में और पुगालूर करूर में। इन तीन लोकेशन में आपको एंशिएंट इंस्क्रिप्शन मिलेगी, एपिग्राफिक एविडेंस मिलेगा, लिखा हुआ किस चीज़ में, तमिल ब्राह्मी इंस्क्रिप्शन मिलेंगे। जो अशोकन इंस्क्रिप्शन किस में मिलेगा, प्राकृत में मिलेगा, आंध्र और कर्नाटक के रीजन में। इसके अलावा सातवाहन के इंस्क्रिप्शन भी मिलेंगे, थोड़ी देर पहले ही डिस्कशन हुआ था सातवाहन के कॉइन, तो इंस्क्रिप्शन भी मिलेंगे। और जो आंध्र प्रदेश वाला जो रीजन था, नागार्जुन कोंडा वगैरह जो था, अमरावती जो था, वहाँ पे बुद्धिस्ट इंस्क्रिप्शन मिलेंगे। ये सारे एविडेंसेज हैं। पॉटरी भी मिलेगी, कुछ जो इंस्क्रिप्शन, इंस्क्रिप्शन कुछ आपको पॉटरी पे भी मिलेंगे, शॉर्ट इंस्क्रिप्शन मिलेंगे पॉटरी पे, कुछ रिंग्स पे भी मिल जाएंगे, कुछ स्टोन्स पे भी मिल जाएंगे तमिलनाडु में। इतना ही नहीं है, इंडिया के बाहर भी कुछ साइट्स है जहाँ पे मेंशन है कि भाई हम लोग यहाँ से ट्रेड करते थे, तो उन इंस्क्रिप्शन, उन एपिग्राफिक एविडेंसेस को भी देखा जाता है। एक तो है यहाँ पे देखिए बेरेनिके, और दूसरा है कैसर अल कादिम। कैसर अल कादिम इजिप्ट में लोकेटेड है। तो ये बेरेनिके कहाँ पे है? बेरेनिके इजिप्ट में लोकेटेड, सॉरी बेरेनिके हाँ हाँ सॉरी, बरनीके भी इजिप्ट में लोकेटेड है, वो सी पोर्ट है, ठीक है। पोर्ट, पोर्ट है बरनीके, एंशिएंट पोर्ट है। तो हम कभी-कभी बाहर के भी एंशिएंट पोर्ट वगैरह का ट्रेड जाने अगर, कैसर कादिम का और बरनीके का इजिप्ट में, तो हमें पता चलता है कि उनका ट्रेड चलता था इंडिया के साथ, तमिल किंगडम के साथ। लिटरेरी सोर्सेज भी हैं, एक तो संगम लिटरेचर जिसके बारे में हम थोड़ी बाद में अगले लेक्चर में पढ़ेंगे, पोस्ट संगम लिटरेचर भी आएगा। अब ये जो आपको पता है कि मौर्यन के कंटेम्प्रेरी थे यहाँ पे साउथ के लोग, खास करके जो चेरा चोला पांड्या की बात हो रही है संगम वालों की, तो वो मौर्यन के कंटेम्प्रेरी थे, तभी तो अशोकन इंस्क्रिप्शन में मेंशनिंग है कि वो हमारे बाउंड्री के बाहर के पड़ोसी लोग थे। तो जब आपके मौर्यन की बात होगी तो मौर्यन कोर्ट की बात होगी, कोर्ट की बात होगी तो आपके कौटिल्य की बात होगी। तो कौटिल्य ने लिखा था अर्थशास्त्र। जो कौटिल्य ने अर्थशास्त्र लिखा था, आपको याद रखिएगा, अर्थशास्त्र में इकोनॉमी, स्टेट क्राफ्ट, इन चीज़ों की बात की गई है कि शासन कैसे चलाते हैं, अर्थशास्त्र की, है ना। इस अर्थशास्त्र में भी इन लोकेशन का मेंशन है, तमिल किंगडम वगैरह का मेंशन है। पुराण में मैंने आपको थोड़ी देर पहले ही बोला था कि सातवाहन की बात की गई है, लेकिन पुराण में सातवाहन को क्या बोला गया, आंध्राज बोला गया है, तो वहाँ भी मेंशनिंग है, ये लिटरेरी सोर्स हो गया। अब जब अशोक ने अपने बच्चों को, संघमित्रा को और अपने बेटे को भेजा जब श्रीलंका बुद्धिज्म फैलाने के लिए, तो बाद में जब बुद्धिज्म जब श्रीलंका में फैला तो वहाँ पे दीप वंश और महावंश जैसी किताबें लिखी गई, बुद्धिज्म, बुद्धिज्म के क्रॉनिकल्स, वहाँ पे भी मेंशन्ड है ये तमिल किंगडम का। इसी बीच में सातवाहन किंगडम जब मैं आपको पढ़ाऊंगा तो वहाँ पे एक जो है सातवाहन किंग हाला होते हैं। हाला ने खुद से एक लिखा था, एक लव पोएम्स का उनका कलेक्शन है, प्राकृत में लिखा था, उसका नाम है गाथा सप्तशती या सत्तासाई, सत्तासाई भी बोलते हैं, गाथा सप्तशती भी बोलते हैं। हालांकि जो ये गाथा सप्तशती या सत्तासाई या प्राकृत में लिखी हुई किताब, उससे भी हमें लिटरेरी सोर्सेज मिलते हैं। याद रखिएगा सातवाहन किंग थे, बाकी आगे डिटेलिंग करूंगा, चिंता मत करिए। ये तो नॉर्थ की और सातवाहन डेक्कन की बात हुई, लेकिन तमिल लिटरेचर भी तो है। एक तो हो गया आपका क्लासिकल संगम लिटरेचर, जैसे कि आपका टोलका पय्यम, एट्टू टोकाई। एट्टू टोकाई मतलब एट एंथोलॉजी। एंथोलॉजी मतलब क्या होता है? एंथोलॉजी में कई सारी स्टोरीज होती हैं, कंपाइल करके हम बनाते हैं। एपिक में क्या होता है, एक ही बड़ी सी स्टोरी होती है, तो ये फ़र्क है। जो आपका एट्टू टोगाई है, एट्टू मतलब आठ होता है, तो उसमें एट एंथोलॉजीज हैं, ठीक है। इसके अलावा टोलका पय्यम है, ये क्लासिकल संगम लिटरेचर है। पट्टू पट्टू, पट्टू पट्टू भी क्लासिकल संगम लिटरेचर है। अब यहाँ पे जितने भी संगम लिटरेचर की बात हो रही है वो सातवाहन पीरियड के बाद हम संगम एरा पढ़ेंगे, तो वहाँ पे सारे की डिटेलिंग करेंगे। तो यहाँ पे मेंशन भी आएगा टेक्स्ट में, आपको दिखेगा भी स्क्रीन पे, तो आप आराम से इग्नोर कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। उसको मैं अगले वाले लेक्चर में कवर करूँगा। इसमें जो टोलका पय्यम है उसको लिखा था टोलका पय्यार ने, है ना। टोलका पय्यार ने टोलका पय्यम में एक बहुत बढ़िया सा तमिल ग्रामेटिकल टेक्स्ट दिया था, और साथ ही साथ उसमें पोएट्री भी थी और सोसाइटी और कल्चर की भी बात थी। देखिए ग्रामेटिकल टेक्स्ट है, साथ ही साथ सोसाइटी और कल्चर की भी बात है, रिलीजियस बातें नहीं रहेंगी। ये था टोलका पय्यार का लिखा हुआ टोलका पय्यम, वो क्लासिकल संगम लिटरेचर है, उसमें भी हमें कुछ सोर्सेज मिलेंगे।
साथ ही साथ पथिनेन किला कनक्कू, यहाँ पे पथिनेन किला कनक्कू मतलब 18 माइनर वर्क्स हैं इसमें और 5 एपिक्स भी लिखे गए थे। वो एपिक्स के बारे में डिटेलिंग करूँगा। वो कुछ पोस्ट संगम टाइम से बिलोंग करते हैं, मतलब कि फोर्थ से सिक्स सेंचुरी के बीच में बिलोंग करते हैं। यहाँ भी सोशल और कल्चरल सेटअप जो था साउथ इंडिया का मेंशन्ड है। देखिए इस बॉक्स में पूरी डिटेलिंग की गई है संगम लिटरेचर की, लेकिन मैं आपको ये नहीं पढ़ाऊंगा, मैं तो आपको इसकी कहानियाँ भी पढ़ा दूंगा, लेकिन वो अगले लेक्चर में जब संगम पढ़ाऊंगा तब पढ़ाऊंगा। अभी हम लोग फोकस करेंगे सातवाहन पे। तो जब इंडियन लिटरेचर की बात होगी तो फॉरेन की नहीं होगी क्या? जब ट्रेड चल रहा था तो वहाँ के जो होंगे फॉरेन के जो लेखक होंगे वो भी इंडिया के बारे में लिखेंगे। तो कई ग्रीक और लैटिन सोर्सेज हैं जिससे पता चलता है कि उनका हमारे साथ कल्चरल और कमर्शियल कनेक्शन था। एक तो बहुत फेमस बुक है पेरिप्लस ऑफ एराइथ्रियन सी, ये ग्रीक टेक्स्ट है, एंशियंट टेक्स्ट है। इसमें पूरे वर्ल्ड में जो ज्योग्राफी चल रही है, जो ट्रेड वगैरह हो जाए और पोर्ट वगैरह की बात हो रही है, सारे का मेंशन है। ऐसा लगता था कोई सी फेयरर ने लिखा हो। Periplus of the Erythraean Sea जो है ये किसने लिखा है आज तक नहीं पता चला है। और ये क्वेश्चन कई बार स्टेट पीसीएस में आ चुका है और उसमें रहता है कि नन ऑफ द अबव, तो आपको नन ऑफ द अबव करना है। बीपीएससी में अभी ही पिछले साल ये या दो साल पहले आया था कि Periplus of the Erythraean Sea किसने लिखा था और उसका answer none of the above था, क्योंकि आज तक नहीं पता चला कि ये ग्रीक टेक्स्ट जो कि फर्स्ट सेंचुरी एडी का है उसको किसने लिखा है। अब यहाँ पे कुछ और भी राइटर्स हैं, प्लाइनी द एल्डर का नेचुरल हिस्ट्री वो फर्स्ट सेंचुरी में लिखा गया तो उसमें भी मैंशनड है। टॉलमी का ज्योग्राफी सेकेंड सेंचुरी में लिखा गया उसमें भी मैंशनड है। देखिए वियना पेपायरस एक ग्रीक डॉक्यूमेंट था वो जो कि सेकेंड सेंचुरी एडी का है, उसमें भी ये जगह मेंशनड है। एक रोमन मैप भी है, उस रोमन मैप को हम लोग बोलते हैं प्यूटिनजेरियन टेबल। प्यूटिनजेरियन टेबल जो है उसमें भी साउथ इंडियन किंगडम के बारे में बात है। ये तो पता चला कि रोमन मैप है ये प्यूटिनजेरियन टेबल, ये पता चला कि वियना पेपायरस एक ग्रीक डॉक्यूमेंट है, लेकिन आपको प्लीनी द एल्डर और टॉलमी ये कहाँ के थे? फिर से रिपीट करूंगा, कनेक्शन शायद कट गया था। तो प्लिनी जो एल्डर हैं वो एक Roman naturalist, natural philosopher, Roman author, साथ ही साथ नेवल और आर्मी कमांडर भी थे अर्ली रोमन एम्पायर के। याद रखिएगा कि उन्होंने लिखा था एक बुक, ही रोट था इंसाइक्लोपेडिक नेचुरलिस्ट हिस्टोरिया। और ये जो इंसाइक्लोपेडिक नेचुरलिस्ट हिस्टोरिया उन्होंने लिखा, आज के जितने सारे इंसाइक्लोपीडिया हैं उसी के मॉडल पे, उन्हीं के मॉडल पे बेस्ड हैं। उसी को यहाँ पे नेचुरल हिस्ट्री सिंपली बोल दिया, इंसाइक्लोपेडिक नेचुरलिस्ट हिस्टोरिया था उसी को नेचुरल हिस्ट्री बोल दिया। तो प्लिनी द एल्डर के बारे में तो जान लिए। What about Ptolemy geography? Ptolemy geography क्यों है? क्योंकि टॉलमी जो थे एक मैथमेटिशियन थे, एस्ट्रोनॉमर थे, ज्योग्राफर थे, एस्ट्रोलॉजर थे और उन्होंने कई साइंटिफिक किताबें लिखी। ये थे, बिलोंग करते थे इजिप्ट से और बाकी डेटिंग तो उनकी यहाँ पे करा ही दी गई है। तो जब नॉर्थ में मौर्यन एम्पायर चल रहा था तो साउथ में क्या चल रहा था? South India during Mauryan empire कैसी कंडीशन थी?
अगर आप अशोकन एडिक्ट्स को देखें जो कि लिखे गए थे 270 से 30 बीसीई के बीच वगैरह में मौर्यन एम्पायर के दौरान, तो उस पर आपको फर्स्ट टाइम पता चलता है कि साउथ इंडिया में पॉलिटिकल कंडीशन, कल्चरल कंडीशन कैसी थी। अशोक के रॉक एडिक्ट 2 को पढ़िए तो वहाँ पे सारे जो तमिल रूलिंग हाउसेस थे, क्लासेस थे, उनका मेंशन था। मैंने आपको बोला था ना, चेरा, चोला, पांड्याज, चोलाज, पांड्याज केरल के एरियाज में केरल पुत्रा जो कि चेराज हुए, और यहाँ पे क्या लिखा हुआ, सातिया पुत्रा। ये कौन थे? कंटेम्प्रेरी थे इनके, चेरा चोला पांड्याज वगैरह के केरल पुत्राज के कंटेम्प्रेरी थे। ये भी एक तमिल डायनेस्टी से बिलोंग करते थे। इनके डायनेस्टी को कोंगू तमिल डायनेस्टी बोला जाता था सातिया पुत्राज को। इनको सातिया पुत्राज को अतियामन भी बोला जाता था, A T Y A A T I Y A M A N, Athiyaman Satiyaputra, ये कोंगू तमिल डायनेस्टी से बिलोंग करते थे। और इनका कैपिटल जो है आज का जो धर्मपुरी जिला मैंने आपको पढ़ाया थोड़ी देर पहले तमिलनाडु का, वहाँ पे ये लोग लोकेटेड थे। इनके वेस्ट में चेरास थे, है ना, और पांड्याज और चोलाज इनके वेस्ट में, ईस्ट में थे। मतलब आप ऐसे समझिए, जब मैंने आपके साउथ इंडिया का ऐसे मैप बनाया था तो यहाँ मैंने आपको तमिलनाडु दिखाया है ना, तमिलनाडु का यहाँ पे धर्मपुरी जिला है। तो इनके वेस्ट साइड में तो यहाँ पे तो आपके हो गए, आपके चेराज हो गए केरल वाले, और ईस्ट साइड में पांड्याज और चोलाज हो गए। इसके बीच में दबे जो हुए जो थे वो आपके सातिया पुत्राज थे, जिनको हम लोग अतियामन भी बोलते हैं। और अशोक के एडिक्ट नंबर 2 में इनका भी मेंशन है, तो इस चीज़ को भी आप याद रखिएगा। बाकी केरल पुत्राज वगैरह तो जान गए। तो बोलते थे कि ये लोग हमारे नेबर हैं, हमारे अंदर नहीं आते, लाइंग बियॉन्ड हिज डोमेन. और बोलते हैं कि अशोक ने इस टाइम पे यहाँ के लिए भी मेडिकल ट्रीटमेंट की सुविधा दी थी। मेडिकल ट्रीटमेंट ह्यूमंस के लिए भी, एनिमल्स के लिए भी। याद रखिएगा, अशोक मेडिकल ट्रीटमेंट की बात करते थे तो ह्यूमन और एनिमल दोनों की बात करते थे। तो मौर्यन एम्पायर कहाँ तक था नीचे? कर्नाटक और आंध्र प्रदेश, कर्नाटक आंध्र प्रदेश थोड़ा ऊपर आएगा, तो कर्नाटक और आंध्र प्रदेश का जो नॉर्दर्न पार्ट था वहाँ तक मौर्यन एम्पायर फैला हुआ था, उसके नीचे नहीं था। और तमिल किंगडम जो सारे थे उनको बोलते हैं अशोक की वो इंडिपेंडेंट नेबर्स थे, हमारे अंदर नहीं आते हैं। अब यहाँ पे वीमेन पोएट की बात की गई संगम एज की, इसको भी मैं यहाँ कवर नहीं करूँगा क्योंकि संगम एज में मैं अलग से इसको यहाँ पे आके फिर से कवर कर दूंगा। अब मौर्यन एम्पायर का मैंने आपको बोला था कि सातवाहन कंटेम्प्रेरी नहीं थे, ठीक है। मौर्यन एम्पायर के कंटेम्प्रेरी तो ये साउथ वाले हो गए, है ना, जो चेरा चोला पांड्या केरल पुत्रा सातिया पुत्रा ये लोग हो गए। जब मौर्यन एम्पायर का डिक्लाइन हो गया उसके बाद सातवाहन पीरियड आता है। नीचे वाले जिस एरिया में मौर्यन एम्पायर का प्रभाव था, कर्नाटक वगैरह वाले एरिया में, महाराष्ट्र वगैरह वाले एरिया में, आंध्र प्रदेश वाले एरिया में, डेक्कन में, वहाँ पे उदय होता है सातवाहनस का। लेकिन उसके बीच में एकदम से सातवाहन नहीं आ गए, तो बीच में एक पीरियड जो था उसमें कई स्मॉल प्रिंसिपैलिटीज जो थी रूल करती थी छोटे छोटे राजा, वो आपको जानने की जरूरत नहीं है, और ज़रूरत इसलिए नहीं है कि बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन मिली ही नहीं है। हाँ, लेकिन इतना है कि उनके कुछ कॉइन और इंस्क्रिप्शन मिलते हैं जिससे पता चलता है कि छोटे मोटे वो चीफ थे और स्मॉल टेरिटरीज रूल करते थे। लेकिन बाद में जब मौर्यन एम्पायर पूरा डिक्लाइन हो जाता है, खत्म हो जाता है, तो उस गैप के बाद थोड़े सातवाहन का उदय हो जाता है डेक्कन वाले एरिया में। मैपिंग उनकी कुछ ऐसे बनती है, देखिए सातवाहन एम्पायर की मैपिंग ऐसे बनती है, आप खुद सोच लीजिए। थोड़ा बहुत आप देखिए मध्य प्रदेश का एरिया आ रहा है, कहें तो थोड़ा बहुत गुजरात का भी एरिया आ रहा है, लेकिन वो जो है मैक्सिमम एरिया एक्सपेंशन होके मेनली जो ये लोग देखिए डेक्कन एरिया में लोकेटेड है, कर्नाटक, तेलंगाना या आंध्र प्रदेश कह सकते हैं, और साथ ही साथ आपका महाराष्ट्र का बहुत बड़ा एरिया विदर्भ। ये प्रतिष्ठान जो आप यहाँ पे देख रहे हैं इसको पैठन बोलते हैं, ये इनका कैपिटल था, प्रतिष्ठान कैपिटल था इनका, पैठन कैपिटल था। और ये याद रख लीजिएगा, यूपीएससी पूछेगा what was प्रतिष्ठान, बहुत आराम से पूछेगा, स्टेट पीएससी का फेवरेट क्वेश्चन है। देखिए इनके पोर्ट वगैरह के भी लोकेटेड हैं यहाँ पे। अब बाकी मैंने आपको जो थोड़ी देर पहले पता बताया था ना वो जुन्नार पास वगैरह, वो भी इनके अंदर आता था। नासिक, कल्याण, सोपरा, ये इनके लोकेशन हो गए। अमरावती भी लोकेशन हो गया। विदर्भ का आज का जो एरिया है जहाँ का नागपुर है उसका डिस्ट्रिक्ट का मतलब बोलिए पूरे डिवीजन का हेडक्वार्टर। बाकी प्रतिष्ठान तो मैंने आपको बता ही दिया। अस्मका याद रखिए, एंशिएंट लोकेशन, अस्मका, मलुका, अनुपा, सौराष्ट्र, अवंती, ये सारे जगह पे इनका प्रभाव था। याद रखिएगा सातवाहन डायनेस्टी में अस्मका, मुलुका, अनुपा, विदर्भ, सौराष्ट्र, ये सारी चीज़ों पे इनका रहेगा अपना इम्पैक्ट। बाकी कंटेम्प्रेरी इधर कलिंगा उड़ीसा वाले एरिया में, उत्कल बंगा आपको याद रहेगा, उड़ीसा वाला एरिया। तो यहीं से बात होगी कि जब छोटे छोटे राजा खत्म हो गए और मौर्यन एम्पायर का डिक्लाइन हो गया तो साउथ इंडिया आता है सातवाहन के अंदर। तो सातवाहन इमर्ज करते हैं फर्स्ट सेंचुरी बीसी में डेक्कन रीजन में, और इनका एरिया जो रूलिंग होता है पार्ट्स ऑफ आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र, कर्नाटक और मध्य प्रदेश। तो गुजरात यहाँ नहीं बोला है, लेकिन मैप में ऐसा दिखता है, दिखता है कि थोड़ा बहुत गुजरात भी होगा, तो चलिए उतना इग्नोर करते हैं, डायरेक्टली क्वेश्चन नहीं पूछेंगे। आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र, कर्नाटक और मध्य प्रदेश के पार्ट्स जो हैं ये लोग रूल करते थे सातवाहन लोग। अब ये सातवाहन नाम क्यों बना? कहते हैं कि सन गॉड की पूजा करते थे इसलिए सातवाहन बनाए, कि सन रेज की जो होती हैं सात उनके जो होते हैं घोड़े होते हैं ना, उसके हिसाब से। From recent archaeological evidence it is understood that Satavahana started to rule in Telangana area. Start किया था तेलंगाना से, then they move to Maharashtra. क्यों? कैपिटल कहाँ बना? प्रतिष्ठान या पैठन में। अब ये प्रतिष्ठान और पैठन क्या इसी नाम से है? कोई जगह है? ठीक है, ये गोदावरी का बेसिन है, महाराष्ट्र के गोदावरी के बेसिन में ये मोस्टली लोकेटेड हो गए। शुरुआत की, शुरुआत की यहाँ पे तेलंगाना से, फिर शिफ्ट हो गए महाराष्ट्र, वहाँ चले गए प्रतिष्ठान या पैठन गोदावरी के बेसिन में। ये कहाँ पे है लोकेशन? ये लोकेशन वहीं पे लोकेटेड है जहाँ पे अजंता एलोरा की केव्स हैं, जहाँ पे बीबी का मकबरा करके है, मिनी ताजमहल बोलते हैं ना उसको, वो लोकेशन है औरंगाबाद। औरंगाबाद में आज पैठन या प्रतिष्ठान नाम की जगह है, यहीं पे सातवाहन की डायनेस्टी का कैपिटल था, गोदावरी के बेसिन में आता है। तो क्या उन्होंने अपना इम्पैक्ट वहीं पे रखा? नहीं, धीरे धीरे वो ईस्टवर्ड चले और कोस्टल आंध्र को भी उन्होंने कंट्रोल किया। ये तो आपको विजिबल है बहुत अच्छे से, मैंने आपको थोड़ी देर पहले पत-, बताया यहाँ पे कि ये अमरावती तक पहुँच गए। तो देखिए ना, पहले यहाँ पे तेलंगाना वाले एरिया से यहाँ से शुरू किया, ये प्रतिष्ठान पैठन में बना लिया औरंगाबाद में, थोड़ा इधर फैले, थोड़ा फिर यहाँ पे देखिए ईस्टर्न एरिया में चले गए, कोस्टल एरिया में ये पूरा एरिया इन्होंने कब्जा कर लिया।
थोड़ी देर पहले मैंने जब आपको प्लीनी बताया था तो प्लीनी की वर्क जो है उसने अपनी किताबों में ये लिखा है कि इन्होंने थर्टी वॉल्ड टाउन्स बनाए थे। इनकी लार्ज आर्मी थी, कैवलरी थी, घुड़सवार थे, एलिफेंट फोर्स था आंध्र कंट्री में। पुराण में जिनको आंध्राज बोलते हैं वही आपके सातवाहनाज हुए। उनके बारे में प्लीनी द एल्डर ने ऐसी ऐसी बातें लिखी हैं, बहुत की बड़े पावरफुल थे ये लोग। इसके पहले कि मैं सातवाहन डायनेस्टी के किंगडम की जेनियोलॉजी आपको तमिलनाडु की बुक से पढ़ाऊँ, आपको ज़्यादा क्लैरिटी के लिए विकीपीडिया से पढ़ाऊंगा मैं। जो चीज़ें मैं पढ़ाऊंगा विकीपीडिया से वो वेरीफाइड होंगी, तो आप चिंता मत करिए। सातवाहन डायनेस्टी की बात करें तो कहीं बोलते हैं कि फर्स्ट सेंचुरी बीसी से हुआ था, कहीं बोलते हैं कि सेकंड सेंचुरी से बीसी से हुआ था। Second century BC, first century BC पे ऐसे सहमति मिली है, कुछ जगह कहते हैं कि थर्ड सेंचुरी बीसी में। एनीवे, सातवाहन डायनेस्टी को पुराण में आंध्राज बोला जाता है। ये लोग आपको चीज़ जो है इन्फॉर्मेशन आपको तमिलनाडु में नहीं मिलेगी, मैं अपने आपको अलग से बता रहा हूँ। ये डेक्कन रीजन में रूल करते थे। अब यहाँ पे क्या है कि वहाँ पे आपको मैंने कैपिटल पढ़ा है तमिलनाडु में, बट बस प्रतिष्ठान पढ़ा है पैठन, लेकिन उन्होंने ये मेंशन किया कि ईस्टवर्ड धीरे धीरे जाते हैं। ईस्टवर्ड में अमरावती जाते हैं। अमरावती में एक लोकेशन है धरनी कोटा, वहाँ भी उनका कैपिटल बना था। तो कल को धरनी कोटा आ गया तो आप याद रखिए सातवाहन का कैपिटल बना था यहाँ पे आंध्र प्रदेश में अमरावती वाले एरिया में, और महाराष्ट्र में पैठन में बना था, प्रतिष्ठान में औरंगाबाद में। अगर आप बात करें अमरावती या धरनी कोटा की तो याद रखिएगा मैंने आपको ऑलरेडी बताया हुआ गुंटूर जिले में पड़ता है। साथ ही साथ मैप में जब तमिलनाडु के हमने देखा था तो गुजरात का भी लोकेशन था। तो देखिए मेनली तो ये लोग तेलंगाना, आंध्र प्रदेश और महाराष्ट्र में रूल करते थे, लेकिन कई बार एक्सटेंशन हुआ तो मध्य प्रदेश पहुंचे थे, गुजरात भी पहुंचे थे, कर्नाटक भी पहुंचे थे। इस चीज़ को याद रखें, है ना। अगर पता चला कि भाई ये आए कहाँ से थे तो कई जगह पे विवाद है, लेकिन पुरानों के हिसाब से जब मैंने आपको कनवा डायनेस्टी पहले पढ़ाया था, जब शुंग डायनेस्टी बताया था मैंने कि शुंग डायनेस्टी को किसने रिप्लेस किया था मौर्यन वाले एरिया में, कनवा डायनेस्टी ने। कनवा डायनेस्टी को रिप्लेस कर दिया इस एरिया में आपके सातवाहन डायनेस्टी ने, ठीक है। सातवाहन डायनेस्टी का जो फर्स्ट किंग था उसने कनवा डायनेस्टी को रिप्लेस कर दिया था, ऐसा पुरानों में कहना है। तो ये सातवाहन डायनेस्टी कब की हो गई? पोस्ट मौर्यन एरा की हो गई। इन्होंने यहाँ पे एक बात और है कि जब ये इस्टेब्लिश किया ये एरिया तो ये काफ़ी पीसफुल एरिया इनका रहा, क्योंकि कभी कोई से बाहर से आक्रमण करने आता था तो उसको हरा देते थे ये लोग। आपको मैंने पहले के चैप्टर में साक का वेस्टर्न सत्रह पढ़ाया था ना, ये गुजरात वाले एरिया में, जूनागढ़ याद करिए इंस्क्रिप्शन, उसके राजा को इन्होंने हराया था और वहाँ पे हराने के बाद उसके ही सिक्कों पे अपनी इमेज बनवा दी। खास करके गौतमी पुत्र सतकर्णी और उनके सक्सेसर वशिष्ठ पुत्र पुलामवी, इनके राजकाज में ये जिनका शासन है अच्छा खासा फैला। इन्होंने बहुत लोगों को हराया और अपना जो एरिया है एकदम अच्छे से सिक्योर करके रखा। जो कॉइनेज की तो उसमें अपने रूलर्स की इमेज लगाई, रानियों की भी इमेज लगाई। वहाँ पर नने घाट का इंस्क्रिप्शन याद कर लीजिए ना, वो तो रानी नहीं करवाया था, पूरा इंस्क्रिप्शन ही करवाया था। तो देख लीजिए कि इंडो गैंजेटिक प्लेन से लेके ये साउदर्न टिप ऑफ इंडिया तक इनका कहीं ना कहीं कल्चर पे थोड़ा बहुत प्रभाव था। They supported Hinduism and Buddhism.
और इनका जो लिटरेचर था, देखिए याद रखिएगा, मराठी सही लेकिन प्राकृत, प्राकृत लिटरेचर था। जो इंस्क्रिप्शन वगैरह है वो प्राकृत है और संस्कृत वगैरह नहीं है, इस चीज़ को याद रखें, तमिल नहीं है, प्राकृत था। लेकिन ये हिंदुइज्म और बुद्धिज्म में हिंदुइज्म को ही ज़्यादा बढ़ावा देते थे। जो इन्फॉर्मेशन, जो इन्फॉर्मेशन नहीं मिलेगी वो नहीं मिलेगी कि इसकी शुरुआत किसने की। शुरुआत माना जाता है कि सिमुका ने की, उसके बाद कान्हा आए, फिर सतकर्णी वन आए, सतकर्णी टू आए, फिर शिवा, शिवास्वती आए, फिर ये गौतमी पुत्र सतकर्णी आए जो कि काफ़ी फेमस रहेंगे। तो यूपीएससी का फोकस रहेगा सिमुका पे, पहले वाले पे, ठीक है। उसके बाद उनका फोकस रहेगा आपके गौतमी पुत्र सतकर्णी पे, सिमुका के बाद गौतमी पुत्र सतकर्णी पे। वशिष्ठ पुत्र पुलामाई जो गौतमी पुत्र सतकर्णी के बाद आए थे वो भी काफ़ी फेमस रूलर थे, वशिष्ठ पुत्र सतकर्णी भी। फिर नीचे देखिए शिवस्कंद सतकर्णी और यहाँ देखिए यज्ञ श्री सतकर्णी। एक बात यहाँ पे देखिए, आपको पुत्र पुत्र लग रहा होगा, गौतमी पुत्र, वशिष्ठ पुत्र, ये सारे लग के आपको लग रहा होगा कि कहीं ये मैट्रिलिनियल थे, मैट्रिलिनियल था इनका पैटर्न जो था, मतलब शासन का system. No, it was not from mother side. ऐसा नहीं था कि मतलब बेटी बनेगी या बहू बनेगी, ऐसा कुछ नहीं था। ये पैट्रिलिनियल ही था इनका, ये इनके माता के नाम पे है, ये पैट्रिलिनियल ही है। लेकिन तो जब आप किसी राजा का नाम उसकी माता के नाम पे रखते हैं या किसी बेटे का नाम माता के नाम पे रखते हैं तो इस सिस्टम को क्या कहते हैं? इसको कहते हैं मेट्रोनाइमिक सिस्टम। ये मैंने ncert से निकाला हुआ, आप चिंता मत करिए, गूगल का बस नहीं है। मेट्रोनाइमिक सिस्टम बोलते हैं a name derived from the name of a mother और फीमेल एंसेस्टर। तो सातवाहन डायनेस्टी जो थी वो मेट्रोनाइमिक को फॉलो करती थी, लेकिन सोसाइटी जो थी उनकी जो राजकाज जो था वो पैट्रिलिनियल ही था। इस चीज़ को डिफ्रेंशिएट कर लीजिएगा यूपीएससी के लिए। देखिए ये कुछ इनके अर्ली कॉइन्स हैं, बने बिगड़े राजा वगैरह की इमेज वगैरह यहाँ पे दिखाई गई है। ये सतकर्णी वन के अर्ली कॉइन्स हैं, ये सतकर्णी वन यहाँ पे हुए, इनके कॉइन्स हैं। यहाँ जो सातवाहन का है मीनिंग, तो एक थ्योरी के हिसाब से ये सप्तवाहन से बना हुआ संस्कृत के, मतलब कि ड्राइवन बाई सेवन। अब हिंदू माइथोलॉजी में आपको पता है कि सन गॉड जो है ड्राइवन बाई सेवन हॉर्सेज है, उनका जो चैरियोट है उसमें सात घोड़े हैं, तो ये लोग सन गॉड के साथ पूजा करते थे। क्यों? क्योंकि ये सोलर डायनेस्टी से बिलोंग करते थे। कुछ और भी थियरी है नेमिंग के लिए, वो जानने की आपको कोई ज़रूरत नहीं है। तो फाउंडेशन किसने रखी थी आपको याद रखेगा रहेगा। Simuka is mentioned as the first king in a list of royalist at Satavahana inscription at Naneghat. Naneghat का इंस्क्रिप्शन मैंने तो आपको दिखा दिया, यही वाली इमेज थी ना, वहाँ पे बोला गया है कि सिमुका ने इसको स्टैब्लिश किया था सातवाहन डायनेस्टी को। पुराणों में भी ऐसा ही मिलता जुलता नाम है, शिशुका, सिंधु का, छिमिस्का, सब कुछ सिंधु का, ये सिमुका से ही मिलता जुलता है। सिमुका के बाद कौन बना राजा? उनके भाई बने कान्हा, है ना, उनको कृष्णा भी बोलते थे। तो उन्होंने थोड़ा इसका एक्सटेंशन किया और नासिक तक पहुंचा दिया आपके महाराष्ट्र तक। तेलंगाना से शुरुआत हुई थी ना, महाराष्ट्र में नासिक तक पहुंचा दिया। उसके बाद सक्सेसर कौन है? सतकर्णी वन। सतकर्णी वन ने क्या किया कि वेस्टर्न मालवा, है ना। उसके अलावा जो मैंने अनूप नाम की जगह दिखाई थी आपको मैप में, अनूप ये नर्मदा वैली में पड़ता है, वहाँ पे विजय ली। विदर्भ बताया था नागपुर वाला एरिया, वहाँ पे विजय ली, ठीक है, क्योंकि वहाँ पे ग्रीक इन्वेजन वगैरह हुआ था नॉर्थ इंडिया में, तो उस बीच में उन्होंने मौका लिया। और अनुपा मतलब नर्मदा वैली, मालवा, ये जो महाराष्ट्र और आपके महाराष्ट्र क्या कहें मध्य प्रदेश का जो एरिया है मालवा, उसमें अनुपा भी नर्मदा वैली में है और विदर्भ महाराष्ट्र वाला एरिया, तो ये पे इन्होंने कब्जा किया। किसने कब्जा किया? सतकर्णी वन ने। सिमका के बाद कान्हा या कृष्णा, उन्होंने नासिक तक एक्सटेंड किया। उसके बाद सतकर्णी वन ने मालवा, अनुपा और विदर्भ नाम की जगह ले ली। साथ ही साथ सतकर्णी वन ने वैदिक सेक्रीफाइसेस किए कि हम अच्छे राजा हैं, अश्वमेध और राजसूय यज्ञ, जो कि मैंने आपको पहले बहुत अच्छे से डिटेल बताया है, वो यज्ञ करवाए। बुद्धिज्म नहीं अपनाया उन्होंने, ब्राह्मणिज्म अपनाया और अपना सब्सटैंशियल वेल्थ जो है लोगों के बीच में डोनेट किया। इनफैक्ट आपका जो उड़ीसा का हाथी गुम्पा इंस्क्रिप्शन है, जो कि आपके कलिंग राजा खारावेल ने करवाया था, वहाँ भी सतकर्णी का नाम लिखा हुआ है। सतकर्णी वन के बाद सतकर्णी टू आए, उन्होंने 56 ईयर वगैरह रूल किया, है ना। उन्होंने ईस्टर्न मालवा भी कैप्चर कर लिया। किससे कैप्चर किया बताइए? शुंगा से कैप्चर किया, शुंगा वगैरह का प्रभाव था वहाँ पे। इसी चक्कर में सतकर्णी टू का जो है, आपको पता है ना, पुष्यमित्र शुंगा और अग्निमित्र शुंग का सांची स्तूप पे प्रभाव है। एक ने डिमोलिश किया, एक ने बनवाया, ऐसा प्रभाव है। तो जैसे ही शुंगा के रूल में, शुंगा के एरिया में मालवा ये लोग कैप्चर करते हैं, मध्य प्रदेश का एरिया मालवा बताया अभी, तो सांची स्तूप इनके अंदर चला जाता है। तो फिर वहाँ सांची स्तूप में ये लोग कई सारा रिनोवेशन वगैरह करवाते हैं, गेटवे वगैरह डेकोरेट करवाते हैं। और सांची स्तूप को सबसे पहले तो मौर्यन एम्पायर ने बनवाया था, है ना। फिर वहाँ पे शुंग के स्तूप वगैरह भी हैं, रिनोवेशन वगैरह कराई थी आपके शुंग डायनेस्टी के लोगों ने, तोड़ा भी रिनोवेशन भी करवाया बाप बेटे ने। तो सतकर्णी टू ने वहाँ पे काफ़ी कुछ जो है इंस्क्रिप्शन भी करवाया है सांची में, याद रखिएगा। उनके बाद उसको, उनके बाद लंबोदर आए, सक्सीड किया उन्होंने। The coins of Lambodara son and successor Apilaka have also been found in Madhya Pradesh. ये सारी चीज़ें हुई। इनफैक्ट सांची का इंस्क्रिप्शन जो है साउदर्न गेटवे का, आपको पता ना सांची में चार गेटवे हैं, तो साउदर्न गेटवे का जो इंस्क्रिप्शन उसमें रिकॉर्ड किया हुआ है कि सतकर्णी टू ने वहाँ पे रॉयल आर्किटेक्ट आनंद से वर्क करवाया था। अब एक बहुत बड़ी बात होगी, जो वेस्टर्न सतरप है आपके गुजरात जूनागढ़ वाले एरिया में, वहाँ से लड़ाई होगी। Little is known about Apilaka successors except Apilaka पिछले पंद्रह में बताएँ, लेकिन इतना पता है कि रेफरेंस है एक कुंतल सतकर्णी से। चलिए वो तो कोई बात नहीं, आगे चलते हैं। नेक्स्ट वेल नोन जो रूलर हुए यहाँ पे इस डायनेस्टी के, वो हाला हुए। हाला का ये योगदान है कि उन्होंने देखिए गाथा सप्तशती या गाहा सत्तासाई लिखी है ना, और प्राक महाराष्ट्री प्राकृत में लिखी थी, उसमें लव पोएम्स हैं।
हाला ने बहुत स्मॉल टाइम के लिए रूल किया था, मतलब कि कहीं से आक्रमण हो रहा होगा। आगे के उनके बेटों ने भी कई फोर सक्सेसर हुए, उन्होंने भी बहुत स्मॉल टाइम तक रूल किया, मतलब कोई लड़ाई चल रही होगी। लड़ाई चल रही थी वेस्टर्न क्षत्रप से, जो कि उनके नॉर्दर्न जूनागढ़ वाले एरिया में, गुजरात वाले एरिया में थे, और उनके नीचे के रीजन में वो लोग इंटरफेयर कर रहे थे नॉर्थ से। वेस्टर्न सत्रप का एक रूलर था नहापना। नहापना तो एक्सटेंड करके इनके कुछ एरिया में भी वो रूल करने लगा। तो डिक्लाइन हुआ तो रिवाइवल भी होगा, बिल्कुल होगा। फर्स्ट रिवाइवल जो होता है इस डायनेस्टी का वो होता है गौतमी पुत्र सतकर्णी के अंदर, इसीलिए वो बहुत फेमस रूलर थे और वो ग्रेटेस्ट सातवाहन रूलर माने जाते हैं इसी कारण। किया क्या उन्होंने ऐसा? The king defeated by him appears to have been the western Kshatrapa ruler Nahapana. जो इंस्क्रिप्शन मिलेंगे, जो आपको लिटरेरी सोर्सेज मिलेंगे, उसे ये पता चलता है कि गौतमी पुत्र सतकर्णी ने फाइनली जो पहले से बहुत परेशान कर रहा था वेस्टर्न सत्रप की डायनेस्टी का नहापना, उसको हरा दिया। क्यों? क्योंकि उसके एरिया में नहापना के कॉइन पे आपको गौतमी पुत्र के सतकर्णी का टाइटल का कॉइन मिलने लगेगा। तो that means कि गौतमी पुत्र सतकर्णी ने नहापना वेस्टर्न सत्रप वाले को हरा दिया। साथ ही साथ एक और सोर्स है, गौतमी पुत्र सतकर्णी। गौतमी पुत्र सतकर्णी मतलब गौतमी के बेटे। गौतमी पुत्र मदर का नाम था गौतमी बालाश्री। उन्होंने नासिक प्रशस्ति लिखवाई थी। नासिक प्रशस्ति मतलब किसी की बड़ाई करना, तारीफ करना। तो किसकी बड़ाई की थी? अपने बेटे की। गौतमी पुत्र बालाश्री के ही बेटे थे गौतमी पुत्र सतकर्णी। गौतमी बालाश्री ने ये इंस्क्रिप्शन लिखवाया था, याद रखिएगा आप, गौतमी पुत्र सतकर्णी मत याद रख लीजिएगा कि उन्होंने इंस्क्रिप्शन लिखवाया था, नहीं, उनकी मदर ने लिखवाया था, गौतमी बालाश्री ने। इसकी डेटिंग की गई है कि twentieth year after his death records his achievement. उस अचीवमेंट में भी ये लिखा हुआ है कि हमारा बेटा जो है वेस्टर्न सत्रप के लोगों को हराता है। ये नासिक प्रशस्ति में है, नासिक इंस्क्रिप्शन में है। तो आपको पूछा जाएगा कि सातवाहन डायनेस्टी का जो नासिक प्रशस्ति या नासिक इंस्क्रिप्शन है वो किसने करवाया, तो आप याद रखें गौतमी बालाश्री ने करवाया था अपने बेटे गौतमी पुत्र सतकर्णी के लिए। इन्होंने राजा राजा मतलब king of kings, Maharaja, great king ऐसे भी अपने टाइटल्स लगवाए। लास्ट में इलनेस हो गई थी तो मदर को रूलिंग देती थी, मदर ने फिर इंस्क्रिप्शन वगैरह करवाया इनके नाम पे। नासिक की जो केव्स है वहाँ पे जो इंस्क्रिप्शन है वहाँ पे पांडव लेनी केव्स में इनके बारे में काफ़ी कुछ मेंशनड है। फेमस अगेन उनके बेटे ही हो गए गौतमी पुत्र वाज सक्सीडेड, मतलब गौतमी पुत्र Satakarni was succeeded, succeeded by his son Vashishtha पुत्र श्री पुलामवी। कई बार गुरु के नाम पे भी होता तो वशिष्ठ पुत्र श्री पुलावमी या पुलामाई भी बोलते हैं, वशिष्ठ पुत्र श्री पुलामाई भी बोल सकते हैं आप। इन्होंने भी काफ़ी कुछ काम किया। ओल्ड स्तूप जो था अमरावती का उसको रेनोवेट किया, अपने टाइम पे रेनोवेट किया। तो क्या आपके जो वेस्टर्न सत्रप के जो लोग थे वो हार मान जाएंगे? नहीं। Pulamavi successor was his brother Vashishtha पुत्र सतकर्णी। गौतमी पुत्र सतकर्णी बता दिया, बीच में वशिष्ठ पुत्र पुलामावी आए। वशिष्ठ पुत्र पुलामावी के जो आगे आए वो उनके ब्रदर ही आए वशिष्ठ पुत्र सतकर्णी।
जब वशिष्ठ पुत्र सतकर्णी का रूल चल रहा था तो वहाँ पे आपका इन्वेजन होता है रुद्रदमन वन का, वो वेस्टर्न सत्रप वाले का। लेकिन ये फाइनली जो है एक मैरिज अलायंस बन जाता है with the western satrap marrying the daughter daughter of the Rudradaman one. Rudradaman one की बोलते हैं कि बेटी से शादी हो जाती है। यहाँ पे भी विवाद होता है कि किसने किससे शादी की थी, तो उस पर आपको नहीं जानना है, लेकिन इतना जान लीजिए कि सेकंड रुद्रदमन वन का भी वहाँ पे इन्वेजन करने की कोशिश की गई थी, लेकिन वो मतलब ऐसा कुछ सक्सीड नहीं हुआ। जूनागढ़ का जो इंस्क्रिप्शन है रुद्रदमन वन का, वहाँ पे लिखते हैं कि ही डिफीटेड सतकर्णी, बोलते हैं कि सतकर्णी को उन्होंने हरा दिया था, और वो भी दो बार, लेकिन जान छोड़ दी क्योंकि शादी हो गई थी। तो शायद मे भी देखो कोई भी हारता हो कोई भी अपने हिसाब से लिखवाता है, लेकिन इतना आप समझ लीजिए कि ओवरऑल जो थी यहाँ पे शांति हो गई फाइनली इन्वेजन के बावजूद। तो चलिए हम यही मानेंगे कि वशिष्ठ पुत्र सतकर्णी जो था शायद वो हार ही गए थे रुद्रदमन वन से, भले शादी कर ली। जब हार गए तो हार मान लेंगे क्या? नहीं, फर्स्ट रिवाइवल तो करवा दिया था आपके गौतमी पुत्र सतकर्णी ने, सेकेंड रिवाइवल भी होगा, वो किया श्री यज्ञ सतकर्णी ने, the last person belonging to the main Satavahana dynasty. उसके बाद छोटे छोटे राजा बनेंगे, लेकिन मेन सातवाहन डायनेस्टी के लास्ट जो थे वो सेकेंड रिवाइवल जो करने वाले थे वो यज्ञ सतकर्णी थे, और थो-, थोड़ी देर में उन्होंने अपने सातवाहन के रूल को रिवाइव कर दिया था। इनके ही लेकिन लास्ट के एकदम जो इनका रेंज चल रहा था लास्ट ईयर्स में, अभिरास ने नॉर्दर्न पार्ट ऑफ जो किंगडम था नासिक रीजन के अराउंड उसको कैप्चर कर लिया। यहाँ अभिरास कौन थे इतना जानने की जरूरत नहीं है, बहुत ज़्यादा एविडेंस मिलता भी नहीं है, लेकिन वो नॉर्थ इंडिया से अटैक करके नासिक वाला एरिया ले लिया था। बाकी फिर धीरे धीरे डिक्लाइन शुरू हो जाता है। यज्ञ सतकर्णी के बाद जो डायनेस्टी उनका आगे चलता है उसमें कुछ खास नाम नहीं है। फ्यूडेटोरी शुरू हो गई, जो छोटे छोटे राजा बनाए थे ना रूल करने के लिए, प्रिंसिपैलिटीज वगैरह जो बनाए थे जिनको दिया था, वही जो है लग गए इसके डिक्लाइन में, और धीरे धीरे इनका जो है आ, पूरा एरिया खत्म हो जाता है। On the other hand the western satraps would continue to prosper for the next two centuries. Western satrap continue करता है, रुद्रदमन वाला आगे धीरे धीरे बढ़ता रहता है, लेकिन इनका डिक्लाइन हो जाता है। लेकिन वेस्टर्न सत्रप को भी खत्म कब किया गया? जब गुप्त डायनेस्टी आ गई थी, गुप्त एम्पायर जब आ गया 200 साल बाद। बाकी यज्ञ सतकर्णी के बाद कौन कौन से बने थे उनको आपको जानने की जरूरत नहीं है। Finally after the death of Pulamavi four the Satavahana empire fragmented into five smaller kingdom. कहाँ कहाँ बटा? नॉर्दर्न पार्ट में क्या हुआ? Ruled by a collateral branch of the Satavahanas. Satavahanas में से एक ब्रांच बन गया, वो नॉर्दर्न पार्ट में उसको रूल करने लगा और फोर्थ सेंचुरी में वो अर्ली फोर्थ सेंचुरी में वो फिनिश हो गया। वेस्टर्न पार्ट अराउंड जो नासिक था उसको अभिरास, अभी थोड़ी देर पहले बताया था, अभिरास नॉर्थ से आया, उस पर कब्जा कर लिया। ईस्टर्न पार्ट जो था, मतलब कि आंध्र प्रदेश वाले एरिया में कृष्णा गुंटूर वाला जो एरिया था, अमरावती वाला जो एरिया था, वहाँ पे इक्ष्वाकुज आ गए। मैंने आपको pt365 में इक्ष्वाकुज के बारे में बताया, तो इक्ष्वाकु जो है आंध्र प्रदेश के अमरावती गुंटूर वाले एरिया में उन्होंने कब्जा कर लिया सातवाहन से। तो फिर साउथ वेस्टर्न पार्ट को किसने देखा, मतलब नॉर्दर्न कर्नाटका, उसको देखिए बनवासी के राजा वगैरह चुटूज वगैरह देखने लगे। और साउथ ईस्टर्न पार्ट में कौन आया, मतलब कि ये वाले पार्ट में कौन आया, साउथ ईस्टर्न पार्ट में पल्लवाज आ गए। ठीक है, ऐसे जो है पूरी डायनेस्टी खत्म हो जाती है। अब बुक में चले आइए, आपको चीज़ें बहुत ईजी लगेंगी।
गौतमी पुत्र सतकर्णी, मैंने तो पूरी जेनियोलॉजी पढ़ा दी, लेकिन थोड़ी देर पहले पढ़ाया था कि गौतमी पुत्र Satakarni was the greatest of the Satavahana kings, ये आपको पता है। इन्होंने किसको हराया था? जो आपका शाक, वेस्टर्न सत्रप का जो राजा था, शाक रूलर था, नहापना, गुजरात वाले साइड से, उसको हराया था। और उसी के कॉइन पे अपना नाम लिखवा के रॉयल इंसिग्निया लगा के छपवाया। इसी से पता चलता है कि शायद उसने हराया होगा। इनके जो इंस्क्रिप्शन है उनके मदर वाले गौतमी बालाश्री के, वो नासिक में है, नासिक प्रशस्ति। उसमें बोला गया है कि he is the conqueror of Shakas. Shakas को भी हराया, एक थे पहलवाज, आपको जानने की जरूरत नहीं है, और यवनाज, यवन तो जानते हैं, यवन वाले, ग्रीक वाले, सबको हराया। शाकाज को हराया, पहलवाज को हराया, यवनाज को हराया। ऐसा गौतमी बालाश्री ने अपने बेटे गौतमी पुत्र सतकर्णी के लिए नासिक के केव्स में इंस्क्रिप्शन करवा के लिखवाया। जब उनकी डेथ हो गई थी उनके 20 साल बाद, क्योंकि अपनी वो रूल के लास्ट टाइम में बीमार पड़ गए थे, उनकी डेथ हो गई, तो उनकी मदर ने उनके लिए लिखवाया था। वैदिक अश्वमेध सेक्रीफाइस, राजसूय सेक्रीफाइस वगैरह ये करवाते थे। सेकंड, उनके बाद वशिष्ठ पुत्र पुलमावी, जो गौतमी पुत्र सतकर्णी के ही थे, उनके बाद सक्सेसर थे, तो आपको पता ही है उन्होंने अपना फ्रंटियर एक्सटेंड किया था, कहाँ कहाँ किया था मैंने आपको बता दिया। ये कैसे पता चलता है कि फ्रंटियर एक्सटेंड किया था? क्योंकि उनका जो कॉइन था आपके कई जगह साउथ में मिलता है। थोड़ी देर पहले आप, मैंने आपको यज्ञश्री सतकर्णी पढ़ाया था, जिन्होंने सेकेंड रिवाइवल किया था। उनके कॉइन पे खासियत है कि आपको शिप के मोटिव मिलते हैं, शिप बना हुआ रहता है। अब शिप दिख रहा तो पता चलता है कि ट्रेड करते होंगे, ओवरसीज ट्रेड करते होंगे मरीन लाइन से। किंग हाला की बात कही थी, बात की थी शॉर्ट पीरियड के लिए, जब जो है किंगडम छोटा हो रहा था। अब राजा गाएगा, कवि लिखेगा तो फिर तो प्रॉब्लम होगी। तो किंग हाला ने क्या लिखा था? Credited with the writing of Gatha Satasai या गाथा सप्तशती। उसमें क्या है, सेवन हंड्रेड लव पोएम्स हैं। और ये किस लैंग्वेज में लिखे गए हैं? महाराष्ट्री प्राकृत डायलेक्ट में लिखी गई हैं। और जो उसका थीम है वो बिल्कुल तमिल संगम पोएट्री से मिलता जुलता है। हाला के बारे में सुनिए, Hala is famous for compiling an anthology of Maharashtri Prakrit poems known as anthology थी ना, ढेर सारी इसमें पोएम थी। गाहा सत्तासाई या गाथा सप्तशती। तो महाराष्ट्री प्राकृत के लिए अच्छी किताब लेने का श्रेय किसके जाएगा? एंथोलॉजी है, सेवन हंड्रेड लव पोएम्स हैं, इसीलिए शायद सप्तशती या सत्तासाई बोल भी रहे हैं। बाकी सातवाहन डायनेस्टी का पांच पार्ट में डिके हुआ वो तो मैंने आपको बता दिया। तमिलनाडु को तो मतलब है साउथ से, तो उन्होंने बोला कि थर्ड सेंचुरी सीई में इसको रिप्लेस किया था, लेकिन हमने जाना है कि आंध्र प्रदेश आपकी अमरावती एरिया वाले एरिया में ही इक्ष्वाकु ने रिप्लेस किया था। लेकिन विकिपीडिया पे हमें पूरा इन्फॉर्मेशन मिला था कि पांच जगह पे रिप्लेस हुआ, तो इक्ष्वाकु पूरे एरिया को उन्होंने नहीं रिप्लेस किया था, अमरावती वाले एरिया को किया था। इसके अलावा पल्लवाज ने साउथ ईस्ट में किया था, आंध्र में किया था, और कदम्बाज ने नॉर्दर्न कर्नाटका में इनको रिप्लेस किया। ये सारी चीज़ें हैं। अच्छा, इंपॉर्टेंस क्या है आप सातवाहन पीरियड की? देखिए, इनकी इंपॉर्टेंस है कि ये लोग लैंड ग्रांट देते थे, आपको याद रखना है। सातवाहन के डायनेस्टी के टाइम में ये चीज़ की डेवलपमेंट हुई थी लैंड ग्रांट देने की। ऐसे लोग जो खेती ना करें, खेती करवाएं, लेकिन उनको लैंड ग्रांट दो और उनको एलिट बनाओ, फ्यूडल सिस्टम बनाओ, इसीलिए तो बाद में डिक्लाइन भी होता ना। लैंड ग्रांट दे रहे हो लोगों को फ्री में, तो चीज़ प्रॉब्लम होगी। ये देखिए नानेघाट का इंस्क्रिप्शन फिर से दिखाया हुआ है, तो मैंने आपको पहले ही बताया।
तो ये किसको देते थे? बुद्धिस्ट लोगों को भी लैंड ग्रांट देते थे, ब्राह्मण को भी देते थे, तो सबको बढ़ा चढ़ा दिया। नानेघाट के इंस्क्रिप्शन में ही ये मेंशन्ड है। ये नानेघाट का इंस्क्रिप्शन जो है सतकर्णी की एक, अ, वाइफ थी, उन्होंने करवाया था, ये भी याद रखिएगा। पहले मैंने नाम आपको शुरुआत में ही बता दी थी, वहीं से शुरुआत की थी। नानेघाट के इंस्क्रिप्शन में ये बताया गया कि टैक्स एग्जेम्पशन, एग्जेम्पशन दिए जाते थे इन लैंड ग्रांट्स पे बुद्धिस्ट मॉन्क को। लैंड भी दे दिया, टैक्स एग्जेम्पशन भी दे दिया। तो इससे ये पता चलता है कि एक प्रिस्टली ग्रुप जो है उसको हायर स्टेटस मिलने लगा, अब वो फ्यूडल लॉर्ड बन जाएंगे। यहाँ पे these lands donations created a group of people who did not cultivate but owned land, जमींदार हो गया। इसी से जो है लैंड बेस्ड सोशल हायरार्की और डिविजन्स होने लगी सोसाइटी में, धीरे से इससे डिक्लाइन भी होगा। फॉर the first time इनका ये भी एक योगदान है कि आपके डेक्कन का पूरा रूल करने वाला एक मेजर पार्ट को कोई किंगडम फर्स्ट टाइम बना तो वो सातवाहन डायनेस्टी ही थी। इन्होंने कई सेवरल रॉक कट केव्स वगैरह बनाए, बुद्ध संघ भी बनाए। तो इससे ये पता चलता है कि ये आपके बुद्धिज़्म को भी बढ़ावा देते थे, हिंदुइज्म को भी बढ़ावा देते थे। ये जो इनके रॉक कट केव्स वगैरह थे वो सिल्क सॉरी ट्रेड रूट पे लोकेटेड थे। एक तो जुन्नार पास मैंने आपको थोड़ी देर पहले बताया था, Naneghat pass, Junnar pass, coastal parts of Konkan को कनेक्ट करने के लिए। It was also a period of brisk Indo Roman trade. Indo Roman trade भी होगा, हर किसी का होगा इंडो रोमन ट्रेड। अब नेक्स्ट वाला लेक्चर में हम लोग मिलेंगे तो हम लोग संगम एज की शुरुआत करेंगे। इसमें दो लेक्चर आएंगे और एक आपका मेजर पोर्शन जो है साउथ इंडिया का हो जाएगा। बाद में धीरे धीरे जब हम नॉर्थ का थोड़ा और कर लेंगे, हर्षवर्धन वगैरह, तो फिर से साउथ में चलेंगे। और वो जो आपके बाद के जो हैं चोला वगैरह, राजा चोल वगैरह, पल्लवाज वगैरह, ये सारी चीज़ों को भी हम लोग देखेंगे, राष्ट्रकूटाज वगैरह, है ना। Thank you. So see you in the next lecture. If you like the video please, uh, share it, like it, and if you can join my Telegram channel also. The link is given in the description. Thank you so much. Take care. Bye.